Started. Ram Ram भाई लोग, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। क्या हाल चाल है, कैसे हो सभी लोग? बढ़िया। संडे वनडे कैसा था तुम्हारा? चलो तो क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है अभी आजकल? पढ़ाई वढ़ाई, एग्जाम हुए हैं, एनआईएसीएल भी हो गया आप लोगों का और आरआरबी भी हो गया, सॉरी हाँ आईबीपीएस क्लर्क भी हो गया। तो एग्जामिनेशन तो दे दनादन हुए इस समय में, है ना। और I hope आप लोग अगले के लिए तैयारी अब करना शुरू कर दोगे, यानी कि आईबीपीएस पीओ मेंस के लिए, है ना। तो एनीवे चलो अब हम लोग अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज के सेशन में हमें क्या क्या देखना है। Okay, so first of all आप लोग ये बताओ, मेरी तरफ से सारी चीजें सब बढ़िया, सब अच्छा? गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुड मॉर्निंग। और ये भी बताना मुझे जरा तुम लोग बदमाशों कि कितने दिन के बाद कुछ लोग आए हो, कुछ लोग ऐसे हो जो बहुत दिनों के बाद आज मुझे दिख रहे हो, है ना। तो ये बदमाशी जो तुम लोग करते हो ना कि इस समय आ, आ, मतलब कभी आएंगे कभी नहीं आएंगे, फिर कभी आएंगे फिर कभी नहीं आएंगे, ये सब करना छोड़ दो। मैडम की ऐसी की तैसी हो जाती है, ये गलत बात है, समझे कि नहीं? समझे गए हो? एम टू पॉइंट जीरो आज से शुरू होगी, मैं कंसिस्टेंट रहूंगी। Okay, let us see. May I come in ma'am? बिल्कुल बिल्कुल, you are most welcome. अब जैसे आप देख सकते हो, कोई व्यक्ति अपने कार्यों से महान होता है, अपने जन्म से नहीं, है ना। तो ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति ऐसा है जो जन्मते ही बहुत बड़ा बन गया, बहुत बड़ा आदमी बन गया, नहीं। कोई भी जो कर्म करता है वो उससे महान होता है। जो उसकी कर्म होते हैं, जो उसने काम किए होते हैं, जो उसकी दिनचर्या है जिससे वो काम कर रहा है, ठीक है, वो उससे महान होता है। कभी ये मत सोचा करो कि ये बहुत बड़ा लकी आदमी था, ये जो है, ये आदमी जो है बहुत बड़े, हाँ ऐसा होता है, कोई बहुत बड़े घर में पैदा हुआ है तो उसकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, वो होती है पैसे की प्रॉब्लम, ये बात मैं मानती हूँ। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी सब लोगों का जो जन्म है वो कहीं हुआ है तो वो अपना कभी कुछ बदल नहीं सकते हैं। सब कुछ बदल सकते हो आप अपने जीवन में, ठीक है, सब कुछ बदल सकते हो, चाहो तो क्या से क्या कर सकते हो। लेकिन एक बात याद रखना, ऐसा कुछ भी करने के लिए आपको मेहनत करनी होगी, कड़ी मेहनत करनी होगी। और कड़ी मेहनत के साथ एक और मुश्किल काम करना होता है, वो होता है खुद पे विश्वास, क्योंकि ये चीज सब नहीं कर पाते हैं, खुद पे विश्वास। दूसरों को मैं आपसे कह दूंगी कि आप ऐसे कर लो वैसे कर लो, खुद की बात आएगी तो मैं भी दो बार सोचूंगी, ठीक है। तो खुद पे विश्वास करना एक बहुत बड़ी चीज है, और जो खुद पे विश्वास कर लिया वो कुछ भी कर सकता है। पर जैसा मैंने कहा कि ये सबके वश की बात नहीं है, दूसरों को बताना, दूसरों को हौसला देना और खुद से वो हौसला लेना, खुद को मोटिवेट करना एक बड़ी चीज है। तो क्या करना है आपको? खुद को मोटिवेट करना है। कोई आए कोई जाए जो हो, आप अपने लिए जो कर सकते हो वो आपके लिए कोई नहीं कर सकता दोस्त। ओके, तो अभी आप लोगों को पॉजिटिव रहना है, अच्छी अच्छी चीजें सोचनी है, अच्छे अच्छे कर्म करने हैं, ताकि आपका कल बहुत उजला, बहुत बेहतरीन निकल कर आए। ठीक है, निखर जाए पूरा पूरा कल और आपको पता भी ना चले क्या से क्या हो गया। फिर ये जो आज का स्ट्रगलिंग फेज होता है ना, ये आज का स्ट्रगलिंग फेज ऐसे ही बस लगता है कि यार वो भी एक वक्त था, वो भी एक दौर था। वो दौर बस याद करते हैं, एक बार ही मुस्कुराते हैं, अरे उसमें तो ऐसा भी होता था, उसमें तो वैसा भी होता था, पर वो चला जाता है। अच्छी बात यही है वक्त की कि वो गुजर जाता है, अच्छा हो या बुरा, है ना। चलो तो शुरू करते हैं दोस्तों, सेशन की तरफ हम सभी बढ़ते हैं। ओके, एक एक करके सारे के सारे सवाल को देख लेते हैं। सबसे पहला सवाल, चेयरमैनशिप टेन्योर एसबीआई चेयरमैन की एक्सटेंड कर दी गई है कितने समय के लिए? अगस्त 2024, सितंबर 2024, अगस्त 2025, सितंबर 2025 या फिर अक्टूबर 2025। बताइएगा कितने समय के लिए इनकी जो टेन्योर है उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। ओके, तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने ऑलरेडी कर रखा है ना, ये क्वेश्चन हम लोगों ने उस दिन ही कर लिया था, मैंने आपको बताया भी था। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा कि इनकी जो टेन्योर है इसको अभी अभी एक्सटेंड कर दिया गया है और इसको एक्सटेंड कर दिया गया है अगस्त 2024 के लिए। ठीक है, इसको एक्सटेंड करके अगस्त 2024 के लिए कर दिया गया है। इसके अलावा मैंने आप सभी लोगों को एक और भी इंपॉर्टेंट बात बताई थी कि शशिधर जगदीशन जी की भी, ठीक है, जो शशिधर जगदीशन जी हैं उनकी भी टेन्योरशिप को एक्सटेंड कर दिया गया है और उनका जो टेन्योर है उसको 2026 तक के लिए कर दिया गया है। शशिधर जगदीशन जी एचडीएफसी के होते हैं, ये कहाँ के हैं? ये तो एसबीआई के चेयरमैन है, इनको याद रखे रहिएगा। ठीक है, अच्छा ये एसबीआई बैंक के हैं या एसबीआई किसी, सॉरी हाँ ये एसबीआई बैंक के हैं या एसबीआई के किसी सब्सिडियरी के हैं? तो ये एसबीआई बैंक के चेयरमैन है, किसी सब्सिडियरी के नहीं है, इस, आ, उसमें मत रहना आप लोग, ठीक है, गलत ना कर देना। अगला देखो, what is the target of Ministry of Mines of cleanliness drive in special campaign 3.0? तो हमने उस दिन पढ़ा था कि जो मिनिस्ट्री ऑफ माइन है उनका एक स्पेशल कैंपेन 3.0 चल रहा है, जिस कैंपेन के तहत वो अपने सॉरी अपने वहां पे जितने भी ऑफिसेज और साइट्स हैं उसको क्लीन करेंगे। ऐसे कितनी टोटल साइट्स हैं जिसको इन्होंने क्लीन करने को कहा था? ऑप्शंस देखिएगा क्या क्या है, 301, 311, 321, 331 या 341। तो ये मैंने आप लोगों के साथ उसी दिन क्लियर करा था। ये है अप्रोक्स, हाँ भाई 341 साइट्स हैं जहां पर वो क्लीनलीनेस ड्राइव लेकर के आ रहे हैं और जहां पे वो पूरी साइट को क्या करने वाले हैं, क्लीन करने वाले हैं। ये बातें हम लोगों ने करी थी उस दिन भी, ठीक है। अब मुझे आप लोग फटाफट बताइएगा, who is having the charge of Ministry of Mines? अभी फिलहाल में मिनिस्ट्री ऑफ माइंस का चार्ज किसके पास में है? आंसर करो जल्दी जल्दी सभी लोग।
बताओ दोस्तों। Who is having the charge of Ministry of Mines? Yes, Prahlad Joshi ji के पास में ये चार्ज है, ठीक है दोस्तों, प्रहलाद जोशी। ओके, अगला, मध्य प्रदेश ने इंप्लीमेंट किया है कितना परसेंटेज जेंडर कोटा वुमेन के लिए पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयमेंट में, ठीक है। तो जो भी आ, सरकारी नौकरी है, इन सरकारी नौकरी में मध्य प्रदेश सरकार ने कहा है कि वो क्या इंप्लीमेंट करेंगे, वो इंप्लीमेंट करेंगे आ, कोटा। कितना परसेंटेज महिलाओं को कोटा देने को इन्होंने कहा है, वो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इन्होंने कितना कहा था? यस, इन्होंने कहा था कि ये पचहत्तर सॉरी पैंतीस परसेंट का कोटा देने वाले हैं जितनी भी महिलाएं हैं मध्य प्रदेश की उन्हें सरकारी नौकरी में। ये तो सरकारी नौकरी की बात हुई थी। मैंने आप लोगों से ये भी डिस्कस किया था कि ये टीचिंग जॉब में कितना देने वाले हैं, किसी को याद है टीचिंग जॉब में? तो टीचिंग के अंदर इन्होंने कहा था पचास प्रतिशत का जो कोटा होगा ये टीचिंग जॉब में दिया जाएगा। किसको दिया जाएगा? जो भी महिला <clears throat> जो भी महिलाएं हैं मध्य प्रदेश के अंदर उनको ये दिया जाएगा, ठीक है। किसकी हमने बात करी? मध्य प्रदेश सरकार की स्कीम की बात करी। इस स्कीम के अंतर्गत मतलब वो जो अभी उन्होंने अनाउंस किया कि पैंतीस प्रतिशत का महिलाओं को रिजर्वेशन दिया जाएगा पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयमेंट में, सरकारी नौकरी में, और टीचिंग में पचास प्रतिशत दिया जाएगा, ठीक है। अच्छा, कुछ दिन पहले हमने ये भी एक बात देखी थी कि जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के अंदर हमारे प्रधानमंत्री ने उन्नीस हजार करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट क्या किया था, लॉन्च किया था। शायद आप लोगों को ये बात भी याद हो कि यहाँ पर उन्नीस हजार करोड़ रुपए की प्रोजेक्ट की लॉन्चिंग की गई थी। किसने की थी? हमारे प्रधानमंत्री जी ने की थी। ओके, चलो अगला, अभी अभी जीआई रिकॉग्निशन अवार्ड किया गया था अरुणाचल प्रदेश की याक चुरपी को। Who is the chief minister of Arunachal Pradesh? ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन होते हैं? निफ्यू रियो, एन बीरेन सिंह, पेमा खांडू, हिमंता बिस्वा शर्मा या नन ऑफ द अबव? बताइएगा। गुड मॉर्निंग दोस्तों। ओके, मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? सी, सी यानी कि पेमा खांडू। देखो भाई, आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि कौन अरुणाचल प्रदेश के हैं, तो ये पेमा खांडू जी हैं। निफ्यू रियो को कहाँ भेज दिया जाए? नागालैंड, ठीक है। इसके अलावा हमें कौन दिख रहे हैं? एन बीरेन सिंह। तो ये तो अभी बहुत ज्यादा न्यूज में रह रहे हैं because of all the Manipur things, तो ये हो जाएंगे मणिपुर के। हिमंता बिस्वा शर्मा कहाँ के हो जाते हैं दोस्तों? ये हो जाते हैं असम के, ठीक है, ये होते हैं असम के। ओके, और फिर लास्ट में नन ऑफ द अबव। तो ये जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स होते हैं ना, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के चीफ मिनिस्टर को याद करना अपने में एक बड़ा चैलेंजिंग सा कुछ हो जाता है। एनीवे, यहाँ हम लोग अरुणाचल प्रदेश को देख रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश में याक पाया जाता है, याक के मिल्क से एक प्रोडक्ट बनता है जिसको चुरपी कहते हैं, और इसी चुरपी को अभी अभी जीआई रिकॉग्निशन दिया गया है। जीआई रिकॉग्निशन देने का काम किसका होता है दोस्तों?
जीआई रजिस्ट्री का। और जीआई रजिस्ट्री काम किसके अंतर्गत करती है? ये काम करती है DPIIT, department for promotion of industry internal trade. अगर आपसे पूछा जाता है कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व होती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इसके अंदर क्या होती है, इन्वॉल्व होती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोगों के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। एक और भी चीज जो मैं आप सभी से पूछना चाहूंगी कि अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन होते हैं? अगर यहाँ से ऐसे भी तो क्वेश्चन बन सकता है ना कि who is having the charge of governor of Arunachal Pradesh, तो आपके आंसर्स क्या होंगे? हाँ, development for promotion of industry internal trade, okay. अब मेरा आप सभी से क्वेश्चन है कि who is the governor of Arunachal Pradesh? थोड़ा सा टिपिकल नाम है इनका। यस, केटी परनायक, ठीक है, कौन है? केटी परनायक। इन, इन, जो के हो जाता है ये हो जाता है कैवल्य त्रिविक्रम परनायक। ओके, केटी परनायक, इसलिए मैंने पूछा कहाँ की बात हो रही है, गवर्नर की बात हो रही है अरुणाचल प्रदेश के। अगला, कौन सी पार्टी या UT of Jammu Kashmir has been recently declared as an unlawful organisation by home ministry? तो जो हमारी होम मिनिस्ट्री है, इन्होंने किस पर्टिकुलर पार्टी को अभी अभी एक अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन का टैग दिया या इनको जो है बैन किया अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन कह के? क्या होगा आंसर बताइएगा। गुड मॉर्निंग दोस्त। यस, अभी अभी अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन किसको दिया गया है? Jammu Kashmir democratic freedom party. क्यों इनको अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन दिया गया है? क्योंकि जो लीडर थे यहाँ के वो लोगों को गलत तरीके से प्रोवोक करते थे और ये बात मतलब नेशनल इंटीग्रिटी पे जो बात आए ऐसी उनकी स्पीचेस होती थी। मैंने उस दिन आपको बताया भी था इसकी शुरुआत क्यों कब से हुई थी। इस वजह से अभी अभी जो जेके, जेकेडीएफपी है, ये पार्टी है, इसको अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन करार दिया गया है। ठीक है, इसको क्या दिया गया है? अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन करार। ठीक है दोस्तों, चलो ग्रेट एंड गुड। तो अब चलो, अब हम लोग अपनी आज की क्लास की तरफ बढ़ने के लिए तैयार हैं। ओके, अब हम लोग अपनी आज की क्लास की तरफ बढ़ने के लिए तैयार हैं और आप सभी लोगों को पता है कि क्लास की तरफ बढ़ने से पहले, क्लास की तरफ बढ़ने से पहले पहले आप लोगों को कमेंट बॉक्स में या तो एक कॉफी भेजनी है, या तो एक दिल भेजना है, या फिर एक अंगूठा भेजना है। कुछ भी एक भेजो, फिर क्लास की शुरुआत करेंगे। ओके, सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है, ये सब मत सोचना कि जो है एम को छोड़, अब अचीवर्स को छोड़कर एम में जाए, एम को छोड़कर उसमें जाए, एम को छोड़कर, क्योंकि यार जब तुम लोग बैच ही बदलते रहोगे तो कभी कोर्स ही नहीं कंप्लीट होगा तुम लोगों का। कल एक बच्ची मुझे कॉल, ये उसने अच्छा किया, उसने मुझे कॉल कर ली और पूछी कि मैम एक बात बताओ, क्या मैं अगर अचीवर्स में सही से पढ़ रही हूँ तो क्या मुझे एम में जाना चाहिए? क्यों जाओगे बेटा, मत जाओ तुम लोग, ठीक है, क्योंकि वही सेम चीजें हम वहां पढ़ाएंगे। तो अगर ऐसे स्विच करते रहेंगे ना तो वही जितना पढ़े रहता है फिर तो नहीं बैच आएगी, फिर, फिर उसमें भी जाओगे नहीं। इसलिए स्टे, अगर आपकी सही तैयारी हो रही है। हाँ, अगर आपकी तैयारी नहीं हो रही है देन यू कैन स्विच, ठीक है। चलो भाई, तो शुरू करते हैं हम अपनी आज की क्लास को, ठीक है। और मैंने आप सभी से एक वादा किया था कि आज की क्लास में मैं आप लोगों को एक पीपीटी देने वाली हूँ। अब एक बात सुनो, पीपीटी आप लोगों को तब मिलेगी जब आप लोग अपनी क्लास में 200 बच्चों को लेकर आओगे। ओके, पीपीटी मैं तब दूंगी जब तुम लोग क्लास में 200 को लेकर आओगे वापस। मुझे मेरे 200 बच्चे वापस चाहिए। <laughs> पता चला सब जो अभी आ रहे हैं वो भी चले गए, अरे हटो इसका तो नाटक लगा रहता है, जाने दो इनको, जाने दो। <laughs> ठीक है, ओके, शुरू करते हैं दोस्तों। बैंकिंग न्यूज से हम लोग आज की शुरुआत करते हैं। यहाँ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमें आज के सेशन में देखनी है। अब देखो यार, आते तो थे पहले 200 तो रहते ही थे, 210, 220, वो जो बिछड़े बच्चे हैं उनको लेकर आओ ना वापस, कहाँ हैं वो सब, उन सब की पढ़ाई हो गई क्या पूरी? चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, देखो मॉनेटरी पॉलिसी आ गई थी, लेकिन अभी लगातार बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज चल रही थी, तो मैंने आपके साथ में मॉनेटरी पॉलिसी की कंप्लीट डिस्कशन नहीं करी थी। तो आज जरा हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी का एक रिव्यू ले लेते हैं कि इसमें क्या क्या हुआ है। हो सकता है कि आप लोग किसी और चैनल पे कहीं और पढ़े हो, लेकिन वो बात नहीं आई होगी जो अभी आने वाली है। इतना अच्छा कोई थोड़ी समझाता है बैंकिंग अवेयरनेस जितना Sushmita Ma'am समझाती हैं, कोई नहीं समझाएगा। पूरा यूट्यूब ढूंढ लो, कुछ भी ढूंढ लो, कोई नहीं मिलेगा। भले तुम अपने मन को तसल्ली देने के लिए कह दो कोई सर होंगे कोई मैम होंगी, नहीं है कोई, इस बात को याद रखना। सुनो, अब हम बात करते हैं बैंकिंग अवेयरनेस के मॉनेटरी पॉलिसी की। क्यों इसकी बात करते हैं? क्योंकि अभी आ चुका है और एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस बनने के चांसेस ज्यादा हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, बेसिकली क्या है ना, बेसिकली क्या है कि मॉनेटरी पॉलिसी की अभी अभी क्या की गई, रिव्यू की गई। तो ये मॉनेटरी पॉलिसी की रिव्यू इसलिए किया जाता है जब भी हमारे देश में जो इन्फ्लेशन होता है, इन्फ्लेशन का मतलब होता है जो महंगाई होती है, ये जो महंगाई है, ठीक है, ये जो महंगाई होती है ना, अगर हमारे देश में एकदम से बढ़ने लग जाए महंगाई, किसी चीज का दाम दस रुपए, उसका दाम सौ रुपए हो गया, उसका दाम दो सौ हो गया। जैसे टमाटर था, टमाटर का दाम एकदम से क्या हुआ था, तीस रुपए से भाग गया था, ढाई सौ लोगों के घर में टमाटर बनने बंद हो गए। तो ये एक एकदम से मतलब वो सिचुएशन होती है जब लगा ही नहीं होता, अरे यार ये क्या हो गया, बिल्कुल से बैठे बैठे कहाँ भाग गया, ऐसे वाला हो जाता है ना। तो इस तरीके से अगर कभी भी प्राइस भागने लग जाती है तो इन्फ्लेशन आउट ऑफ कंट्रोल होता है। किसी चीज की प्राइस बढ़ना उसी का इफेक्ट होता है इन्फ्लेशन। तो कभी कभी जब एकदम से भागने लगता है तो वो आउट ऑफ कंट्रोल इन्फ्लेशन होता है, उसको हमें कंट्रोल करना होता है। अब उस प्राइस को कैसे हम लोग कंट्रोल करेंगे, तो आरबीआई की नीति होती है जिसको मौद्रिक नीति कहते हो, जिसको मॉनेटरी पॉलिसी कहते हो, इसी से उसको कंट्रोल किया जाता है।
आरबीआई की ये मौद्रिक नीति बनाने वाले कुछ छह सदस्य होते हैं जिनको हम कहते हैं ये मॉनेटरी पॉलिसी या मौद्रिक नीति के सदस्य हैं, जो मिलकर ये डिसाइड करेंगे मार्केट में रेट कैसे कम या ज्यादा होगा। ठीक है, तो ये जो सदस्य हैं ना, इसमें कुल छह सदस्य होते हैं, तीन आरबीआई के होते हैं, तीन भारत सरकार लेकर के आती है, और यही ये डिसाइड करते हैं कैसे उसको कम या ज्यादा करना है। अभी फिलहाल में इन लोगों की एक बैठक हुई है और इन्होंने कहा है कि जैसा चल रहा है मार्केट वैसे चलने दो, इसको छेड़ो नहीं, क्योंकि अगर आप लोग इस समय का सिचुएशन देखोगे तो महंगाई तो बढ़ रहा है ना, पूरे विश्व भर में महंगाई बढ़ रहा है यार, वॉर पे वॉर, इन्फ्लेशन पे इन्फ्लेशन, तो सिचुएशन तो हर जगह भयानक ही है। ओके, तो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो मॉनेटरी पॉलिसी क्या करेगी, अपनी तरफ से इनके पास में जो भी रेट्स हैं वो बढ़ा देगी, बैंकों के ऊपर प्रेशर डालेगी, बैंक कस्टमर के ऊपर प्रेशर डालेगा, पैसे कस्टमर से बैंक ले लेगा, बैंक से आरबीआई ले लेगा, मार्केट में नहीं पैसा बचेगा। ऐसा होता है, लेकिन अभी आरबीआई ने कुछ ऐसा करने को नहीं कहा है, क्योंकि आरबीआई ने कहा है देखो भाई अभी आने वाले समय में फेस्टिवल्स आने वाले हैं। क्या आने वाले हैं दोस्तों? फेस्टिवल्स आने वाले हैं, त्योहार आने वाले हैं। फेस्टिवल्स के टाइम पे अगर हम लोग ऐसा मार्केट में करते हैं, प्रेशर बनाते हैं, लोगों के हाथ से पैसे ले लेते हैं, बैंकों से पैसे ले लेते हैं, तो मार्केट में जो इस समय फेस्टिवल में सेल वेल आ रही है, वो जो भी कंपनीज हैं, जो भी मैन्युफैक्चरर है, उसका नुकसान होगा, और ऐसा करना नहीं है। ठीक है, तो ऐसा नहीं करने के लिए उन्होंने कहा है कि मौद्रिक नीति में कोई हम बदलाव नहीं करने वाले, वो जैसा चल रहा है वैसा चलने दो। ठीक है, तो इसकी वजह से इन्होंने क्या कहा है कि रेपो रेट, दोस्तों देखो रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट का मतलब होता है एक ऐसा रेट जिसपे जो बैंक होती है वो आरबीआई से लोन लेती हैं। तो जब बैंक आरबीआई से लोन लेती हैं उनके ऊपर आरबीआई लगाता है रेपो रेट। हम लोग बैंक से लोन लेते हैं तो हमें भी तो लगता है, और जैसे एजुकेशन लोन हुआ, होम लोन हुआ, तो हमारे ऊपर भी तो लगाए जाते हैं ना, क्या लगाए जाते हैं, हमारे ऊपर भी तो इंटरेस्ट रेट लगाए जाते हैं। जैसे हमारे ऊपर बैंक लगाता है वैसे बैंकों के ऊपर आरबीआई लगाता है। अब अगर आरबीआई बैंकों के ऊपर महंगा करता है तो बैंक हमारे ऊपर महंगा कर देते हैं। आप सोचो कभी भी इंटरेस्ट रेट कम होगा तब हम लोन लेंगे या ज्यादा होगा तब लेंगे, कम होगा तब लेंगे, है ना। वैसे ही आरबीआई भी सोचता है कि अगर बैंक को हम चाहते हैं कि बैंक पैसा ले तो वो इंटरेस्ट रेट कम कर देगा कि भैया तुम ले जाओ, और अगर उसे सोचता है कि नहीं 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 इनको झेलाते हैं थोड़ा, तो वो इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देगा। क्या कर देगा, इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देगा। तो इस समय इन्होंने कहा हम कुछ नहीं करेंगे, जैसा चल रहा है चलने दो। रेपो रेट था साढ़े छह परसेंट, वो साढ़े छह का साढ़े छह परसेंट रहेगा। फिर एक इंटरेस्ट रेट होता है जिसको हम कहते हैं मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। तो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो होती है ये वो इंटरेस्ट रेट होती है जो तब लगाई जाती है जब कभी भी कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक आरबीआई से 24 घंटे का लोन लेता है। तो कभी भी जो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी होती है ये रेपो रेट में पॉइंट टू फाइव ऐड करने पे मिलती है। तो अगर ये नहीं बदला है तो ये भी नहीं बदलेगा। ये कितना है, सिक्स पॉइंट सेवन फाइव परसेंट है दोस्तों। कितना है ये है सिक्स पॉइंट, अरे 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 हाँ, ये आपका सिक्स पॉइंट सेवन फाइव परसेंट ही है। ठीक है, इसके अलावा क्या आ जाता है, बैंक रेट आ जाता है। अब देखो बैंक रेट एमएसएफ का चेला है, जितना एमएसएफ उतना बैंक रेट, एकदम बड़ा चेला है एमएसएफ का बैंक रेट। तो बैंक रेट कितना है दोस्तों, बैंक रेट भी ठीक 6.75% ही रहेगा। एक और इंटरेस्ट रेट होता है <clears throat> स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, ये 6.25% है, ठीक है। इनके बीच का एक रिश्ता है, <clears throat> ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता कहलाता है पॉलिसी कॉरिडोर। पॉलिसी कॉरिडोर ये कहती है कभी भी रेपो रेट में आप बेसिस पॉइंट या 0.25% को माइनस करोगे तो आपको एसडीएफ मिल जाएगा, और अगर उसी को ऐड कर दोगे तो आपको एमएसएफ या बैंक रेट मिल जाएगा। तो इस रिश्ते को आपको याद रखना है। ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता कहलाता है पॉलिसी कॉरिडोर। ओके, चलो तो यहाँ तक की बातें आई होप सभी लोगों को अभी तक क्लियर हो गई होंगी, सभी लोग समझ गए होंगे कि हाँ इसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है, क्या है। ओके, <clears throat> ये अभी इन लोगों ने रिव्यू किया था, इसमें बताया इन्होंने, और ये भी बताया है कि जो इन्फ्लेशन है इस समय, जो इन्फ्लेशन है हमारे देश का, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। हमारे देश का इन्फ्लेशन इस समय में 5.4% है। सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है इन्फ्लेशन, ये 5.4% है। मॉनेटरी पॉलिसी का कहना है कि हमारे देश का इन्फ्लेशन अगर 2 से 6% के बीच में है तो ठीक है, इससे ज्यादा कम है तो वो खतरे की बात है, ठीक है। तो फिलहाल में इनका कहना चलो ठीक है, अभी सही रेंज में 5.4% इतना <clears throat> कंट्रोल की जा सकती है। ओके दोस्तों, तो ये हमने किसकी बात कर ली, ये हम लोगों ने बात कर ली मॉनेटरी पॉलिसी की, है ना। किसकी बात कर ली, मॉनेटरी पॉलिसी की। क्या सभी को यहाँ तक की सारी बातें क्लियर हो गई कि मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है, क्यों बनती है? येस और नो फटाफट लिखो, क्या हम आगे बढ़े? कौन बनाता है मॉनेटरी पॉलिसी? कमेटी बनाती है। कितने दिन पे इनकी बैठक होती है? 2 महीने पे, लेकिन ऐसा नहीं कि 2 महीने पे स्टिक करेंगे, समय के साथ ज्यादा या पहले भी किया जा सकता है। ओके ओके चलो ग्रेट एंड गुड। तो अब हम लोग आ जाते हैं अपनी अगली खबर पर, और ये है हमारी अगली खबर जहां पे लिखा हुआ है आरबीआई ने कंसर्न रेज किए हैं, पर्सनल लोन एक्टिविटी बढ़ रही है उस पर। देखो ये एक बहुत बड़ी कंसर्न वाली बात भी है, क्यों बढ़ रही है पर्सनल लोन एक्टिविटी? बढ़नी नहीं चाहिए कायदे से तो, क्योंकि लोगों की इनकम, ये देखा गया था, एक सर्वे हुआ था कि लोगों की इनकम तो जैसी की तैसी है, ना बढ़ी है ना घटी है, ठीक है। जब आपकी इनकम उतनी है तो भाई आपकी क्यों पर्सनल लोन एक्टिविटी बढ़ रही है? इनकम तो जैसी की तैसी है, तो ऐसे एक्सपेंडिचर्स क्यों बढ़ रहे हैं आपके? ऐसा क्या हो रहा है कि आप लोग एकदम से खर्चे बढ़ा दिए? ऐसा क्या हो गया कि आप लोग अपनी तरफ से जो है पर्सनल लोन दनादन लेना शुरू कर दिए? ऐसा कुछ होना नहीं चाहिए था कायदे से, लेकिन ऐसा हो रहा है। तो अब ये आरबीआई ने कहा है कि भैया हम लोग को थोड़ी सी निगरानी करनी होगी कि ऐसा क्या हो गया मार्केट में कि एकदम दे दनादन पर्सनल लोन एक्टिविटी बढ़ती जा रही है। देखो अगर लोन लिया जा रहा है तो ये कभी खराब नहीं है, कोई नहीं कहेगा कि लोन लेना हमारे देश के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये होता है जब भी कोई लोन लेता है, जैसे मान लो मैं लोन ले रही हूँ, वो भी पर्सनल लोन, ठीक है, अगर मैं कभी भी पर्सनल लोन लूंगी ना दोस्त, तो पर्सनल लोन में कभी मैं कुछ सिक्योरिटी नहीं देती हूँ, क्या नहीं देती हूँ, कभी भी मैं कुछ भी सिक्योरिटी नहीं रखती हूँ कि चलो मैंने ये अपनी तरफ से गिरवी रख दिया, कुछ भी नहीं रखती हूँ। ओके, पर्सनल लोन लेते वक्त बस मैं बैंक से कहूंगी मुझे इतने लोन दे दो, बैंक को लगेगा कि मैं उनकी वैल्यूएबल कस्टमर हूँ तो वो मुझे दे देगा लोन। जैसे मैं एक्सिस बैंक की वैल्यूएबल कस्टमर हूँ तो एक्सिस बैंक मुझे कहता रहता है लोन ले ले, लोन ले ले, फिर मैं एक्सिस बैंक से लोन ले लूंगी। एक्सिस बैंक ने मुझे लोन दे दिया, मैं अपना लोन लेके मस्त, ठीक है। तो शादी के जस्ट बाद मुझे एक्सिस बैंक ने जबरदस्ती लोन दिया था, मैं उस लोन को ली थी, उसका कोई फायदा नहीं उठाई। क्यों? क्योंकि जिसको मैंने लोन दिया था, जो मेरी शादी में सजावट किया था, वो बर्बाद कर दिया था, तो उसे देने का पैसा मन नहीं था पर देना पड़ा था, ठीक है। खैर, तो ये तो यूपी की सारी शादी में होती है, सजावट खराब हो जाती है, फिर दोनों घर में झगड़ा हो जाता है, उस वो मैं भी विटनेस की थी, ठीक है। <laughs> हाँ तो सुनो, तो अगर तुम्हारी शादी में ऐसा कुछ होगा तो घबराना नहीं, मैडम की बात याद करना, ये सब, सब सारी की सारी शादी में नॉर्मल है, मेरी शादी में हो चुका है, बस मैं विटनेस नहीं की थी, मैं सामने से नहीं देखी थी, ठीक है, वरना लगे होते हैं दो हाथ सबको। हाँ तो सुनो, अभी क्या हुआ था, हुआ कुछ ऐसा था कि मार्केट में इनकम जैसी की तैसी है, पर्सनल लोन एक्टिविटी बढ़ती जा रही है। तो आरबीआई का बस ये कहना है कि अगर पर्सनल लोन दिया जा रहा है, it is not bad, personal loan दो, क्योंकि मार्केट में लोग अगर पर्सनल लोन ले रहे हैं, इसकी सीधी सी बात है कि भैया लोग पर्सनल लोन लेके उसको अपने फायदे में लगाएंगे, उससे खरीदारी बढ़ेगी, मार्केट में फ्लो बना रहेगा। लेकिन जब भी पर्सनल लोन दो तो एक चीज को रियलाइज कर लो, किस चीज, किस चीज को रियलाइज कर लो कि आप ये जो लोन दे रहे हो कहीं ये बेकार ना हो जाए, यानी कि कहीं इसके अंदर ऐसा तो नहीं है पोटेंशियल है कि जिसको आप लोन दे रहे हो वो विजय माल्या का बेटा है, ठीक है, ऐसा तो नहीं है कि आप किसी विजय माल्या को अनजाने में लोन दे रहे हो। तो सब लोग विजय माल्या नहीं होते हैं, कुछ बेचारे मजबूरी की वजह से वापस नहीं कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पे ये बात हो रही है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लोन दे दिए और सामने वाला लेके फरार हो गया, इसलिए आप उसको शुरू से एनालाइज करके रखो कि ये ना हो, ठीक है ना, ध्यान रखे रहिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो यही है कि आरबीआई ने कहा है कि आप लोग ओवरसी करो, बैंक और एनबीएफसी जितने भी पर्सनल लोन एक्टिविटीज कर रही है उसको आप लोग ओवरसी करते रहो। कल को अगर कोई भी मुसीबत आती है तो हम लोग उसको विटनेस कर सकेंगे, हम लोग उसको समझ सकेंगे, और उससे रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम लोग उसको क्या कर सकेंगे, जल्दी से जल्दी समाप्त कर सकेंगे। यही खबर थी जो हमें समझनी थी। हो गई क्लियर ये बात दोस्तों? तो अगर आपसे पूछा जाता है कि पर्सनल लोन काहे का लोन होता है, पर्सनल लोन एक अनसिक्योर्ड लोन होता है। क्या होता है दोस्तों? पर्सनल लोन एक अनसिक्योर्ड लोन होता है। अनसिक्योर्ड लोन का मतलब समझते हो, जिसके बदले में कोई भी सिक्योरिटी ना मिली हो, ठीक है दोस्तों। तो किसने कहा है? <clears throat> RBI ने कहा है। अब ये बताओ, who is the governor of Reserve Bank of India? Dinesh Kumar Khara, Sanjay Agarwal, Shaktikanta Das, Shashidhar Jagdishan या फिर माधवी पुरी बच। हाँ मैंने बोला था आज पीडीएफ मिलेगी तो अभी थोड़ी दे दूंगी बेटा, तुम्हारी चाल मैं समझती हूँ, तुम सोच रहे हो कि अभी पीडीएफ लेके चुपचाप से निकल लो। पीडीएफ के लिए तुम्हें इंतजार करना होगा, इंतजार और सही। हाँ भाई, कौन है चेयरपर्सन दोस्तों? शक्तिकांत दास जी, ठीक है। शक्तिकांत दास जी ट्वेंटी फिफ्थ चेयरपर्सन है कहाँ के? आरबीआई के। ओके, अच्छा, दिनेश कुमार खारा तो एसबीआई के हो जाएंगे। संजय अग्रवाल कहाँ के चेयरपर्सन होते हैं? कोई बताएगा मुझे कि संजय अग्रवाल जी जो हैं ये कहाँ के चेयरपर्सन है? कोई अगर इंटरेस्टेड हो तो प्लीज बताइएगा, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं पूछ रही हूँ, इनका नाम आएगा एग्जाम में पक्का, तुम देख लेना एक ना एक टाइम पे, ठीक है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का नाम सुने होगे शायद आप लोग, है ना? एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का नाम सुने होगे, उनके भी चेयरपर्सन है ये, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है। इनको याद रखे रहना, यहाँ के ये एमडी सीईओ हो जाते हैं, हम लोग अक्सर इनको भूल जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। शशिधर जगदीशन जी को हम भेज देंगे एचडीएफसी, ओके, और माधवी पुरी बुच को हम लोग भेज देंगे सेबी, ठीक है ना दोस्तों। चलो नेशनल अफेयर्स यानी कि हमारे देश से जुड़ी हुई कुछ खबरें हैं, अब जरा हम लोग उसकी बातें कर लेते हैं, ठीक है। हमारे देश से जुड़ी हुई कुछ खबरें हैं, अब जरा हम लोग इसकी भी बातें कर लेते हैं। सबसे पहली चीज, successful completion of rupees 82 crore project, Nitin Gadkari announces 250 metre viaduct and 395 metre Maroch tunnel in Jammu Kashmir, ठीक है। तो बयासी करोड़ रुपए की परियोजना का सफल समापन हो गया। नितिन गडकरी जी ने जम्मू कश्मीर में 250 मीटर वायडक्ट और तीन सौ पंचानवे मीटर मैरोग सुरंग की इनॉग्रेशन करी। एक आप लोग यहाँ पे टर्म देख रहे हो वायडक्ट, ठीक है, ये आप टर्म देख रहे हो वायडक्ट। वायडक्ट क्या होता है, जैसे कभी भी क्या होता है ना, कोई वैली हो गई या कोई रिवर हो गया, इसके ऊपर से एक ब्रिज जाता है, ठीक है, जिसको आ, ये वायर्स वगैरह वगैरह कनेक्ट करते हैं, यही वायडक्ट होता है। यही क्या होता है दोस्तों, यही वायडक्ट होता है। तो अभी दो प्रोजेक्ट्स हैं बेसिकली, वायडक्ट और टनल, इन दोनों का इनॉग्रेशन किया गया है। और इसका जो ओवरऑल कॉस्ट था, इसका ओवरऑल कॉस्ट था बयासी करोड़। इसकी इनॉग्रेशन की गई है, किसने करी है? नितिन गडकरी जी ने करी है। कहां पर करी है? जम्मू कश्मीर में। तो बेसिकली जम्मू कश्मीर में जो इन्होंने किया है इसकी इनॉग्रेशन, ये दो अलग अलग पोर्शन है। एक पोर्शन है रामबान और दूसरा है नानीहाल, ठीक है। तो एक सेकेंड, <clears throat> हाँ, अरे अरे अरे, हाँ भाई सॉरी, ओके, हाँ तो सुनिएगा, एक पोर्शन है रामबान और नानीहाल नहीं बानीहाल है, ठीक है। <laughs> मेरी नानी तो बहुत साल पहले जा चुकी थी, आज मुझे नानीहाल की याद क्यों आ रही है। <laughs> तो एक पोर्शन है बानीहाल।
इन दोनों को ये कनेक्ट करता है। इन दोनों को ये क्या करता है, इन दोनों को ये कनेक्ट करता है। और इन मतलब अभी तक जो दूरी थी उस दूरी में लगभग लगभग इस इसके बन जाने से 200 मीटर कम हो जाएगा। साथ ही साथ में जो रास्ता है, रास्ते को और ज्यादा स्मूथ कर दिया जाएगा, तो जो भी ट्रैवल करना चाहता है इधर से उधर, उधर से इधर, उसके लिए इजी हो जाएगा। उसके लिए क्या हो जाएगा, उसके लिए इजी हो जाएगा। अभी अभी इसकी क्या की गई है, अभी अभी इसकी इनॉग्रेशन करी गई है। ओके, अब यहाँ से सवाल कैसे बन जाएंगे, यहाँ से सवाल बन जाएंगे कि भाई देखो अभी अभी जो है आ, हाँ अभी अभी जो है बनिहाल सेक्शन में किसने इनॉग्रेशन करी है, कितने रुपए का प्रोजेक्ट था, कौन से स्टेट को बिलोंग करता है, ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब चूंकि हम लोग ब्रिज की बात कर रहे हैं और जम्मू कश्मीर की बात कर रहे हैं, तो जम्मू कश्मीर में हमारे देश का सबसे बड़ा ब्रिज भी है, कौन सा होता है, चिनाब ब्रिज। ठीक है, चूंकि हम लोगों ने ब्रिज की बात करी और जम्मू कश्मीर में इसमें कुछ नहीं था, एक ब्रिज है और एक टनल, जानते हो ना, सुरंग होती है, इन दोनों को बनवाया गया है दो एरिया को कनेक्ट करने के लिए, कनेक्टिविटी अच्छी बनाने के लिए। कनेक्टिविटी स्ट्रांग होने से जो पहले डिस्टेंस थी उसमें 200 मीटर घट जाएगा, लोग जल्दी पहुंच जाएंगे, रास्ता आसान हो जाएगा। बस यही था। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा, जो मैंने आपको बताया कि कहाँ पर ये वायडक्ट को अभी इनॉग्रेट किया गया या मरोज टनल कहाँ पर है, कौन से प्रदेश में है, ऐसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। कितने रुपए में बनाया गया, बयासी करोड़ में बनाया गया है। तो ये कुछ चीजें जो आपसे पूछी जा सकती हैं। अब जैसा मैंने आपको कही यहाँ पर एक बात कि देखो दोस्तों, चूंकि हम लोग ब्रिज की बात कर रहे हैं तो चिनाब ब्रिज की बात कर लेते हैं एक बारी, क्योंकि चिनाब ब्रिज तो जम्मू कश्मीर की शान है। ठीक है, देखो चिनाब ब्रिज जो है ये बक्कल और कौरी के बीच में डिस्ट्रिक्ट जो है सिचुएटेड है रियासी डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, किसकी हम बात कर रहे हैं, चिनाब ब्रिज। यहाँ इससे बहुत सारे एग्जाम में एक्चुअली अलग अलग जगह क्वेश्चंस बन चुके हैं, तो हो सकता है आप लोगों में पूछ लिया जाए। जम्मू कश्मीर का एक डिस्ट्रिक्ट है रियासी डिस्ट्रिक्ट, ये ना यहाँ पर लोकेटेड है। ओके, ये यहाँ पर लोकेटेड है, इसको बनाया गया था और इसकी जो ऊंचाई है ये बहुत बड़ी चीज है, इसकी जो ऊंचाई है ये है 359 मीटर की, इसकी ऊंचाई है 359 मीटर की। ठीक है, 1315 मीटर लॉन्ग स्ट्रक्चर है जो कि पूरे विश्व का टॉलेस्ट ब्रिज है। तो अगर आपसे इंडिया ही नहीं पूरे विश्व में अगर टॉलेस्ट ब्रिज की बात करते हैं तो चेनाब याद रखना है। इसका इनॉग्रेशन नहीं हुआ है, लेकिन चूंकि हम लोग ब्रिज और जम्मू कश्मीर की बात कर रहे थे तो इसकी बात नहीं करते तो वो भी हमारे लिए बुरा था। ठीक है, याद रखिएगा कि चेनाब ब्रिज विश्व का टॉलेस्ट ब्रिज है, ब्रिज है 359 मीटर का, 1315 लॉन्ग स्ट्रक्चर होता है इसका। ठीक है, अब अगर मैं आप लोगों से पूछी पूछूं कि आप में से कोई ऐसा है क्या जिसे याद हो कि चेनाब ब्रिज जो है ये कितने रुपए में बनाया गया है, कोई भी ऐसा आप में से जिसे याद हो कि चेनाब ब्रिज को कितने रुपए में बनाया गया है, मतलब इसकी नाम इसलिए है ना क्योंकि ये आईफिल टावर से भी बड़ा है।
ये आप सब लोग फिर देख के आओगे, ठीक है, कि इसको कितने कॉस्ट में बनाया गया था। इसको नहीं करते हैं तो वो भी हमारे लिए बुरा था, ये करना इंपॉर्टेंट था। चलो अब देखो क्या पूछा हुआ है, कौन सी मिनिस्ट्री है यूनियन मिनिस्ट्री, कौन सी मिनिस्ट्री नितिन गडकरी जी के पास में है? ऑप्शन हमारे सामने में है, मैं नहीं बताऊंगी, तुम लोग देख कर आओगे कि चेनाब ब्रिज को बनाने में कितनी लागत आई थी। नहीं आएगा तो मुझे मैसेज करना, मैं बता दूंगी, लेकिन अभी तो आप लोगों को देखना है कि कितने में इसको बनाया गया था, ठीक है। देखो जरा कौन सी मंत्रालय रिस्पॉन्स, सॉरी नितिन गडकरी जी के पास में कौन सी मंत्रालय है? सबसे पहला मिनिस्ट्री ऑफ माइंस, ये किसके पास में होता है दोस्तों? प्रहलाद जोशी, ओके, ये होता है प्रहलाद जोशी जी के पास में। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस किसके पास में होता है? ये होता है राजनाथ सिंह जी के पास में, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स किसके पास में हो जाता है? अमित शाह जी के पास में, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट, ये सही आंसर हो जाएगा नितिन गडकरी जी यहाँ के क्या है, मतलब ये आ, इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखना, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अच्छा, नितिन गडकरी जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या हो जाती है, इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या हो जाता है? तो ये हो जाता है नागपुर, ठीक है। हो सकता है पूछ भी लिया जाए आप लोगों से कि नितिन गडकरी जी जो हैं इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है, तो इनका जो निर्वाचन क्षेत्र है ये है नागपुर। क्वेश्चन यहाँ से बनने के चांसेस हैं, ठीक है। अगला देखो, Indian art architecture design biennial, ministry of culture का ग्रैंड कर्टन रेजर और लोगो अनवीलिंग सेरेमनी की गई है। ये देख रहे हो कितना खूबसूरत सा है, ठीक है। जरा अब हम लोग समझते हैं कि है क्या ये, ठीक है। अब हम जरा समझते हैं कि ये किस बारे में बात हो रही है और ये है क्या एग्जैक्टली। तो देखो जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने ये स्पेशल एक चीज की ऑर्गेनाइज करने को कही है और यह हमारे देश में 9 से लेके 15 दिसंबर तक होगा। यह हमारे देश में ऑर्गेनाइज किया जाएगा 9 से लेके 15 दिसंबर तक। उस बीच में जो है इंडियन आर्ट आर्किटेक्चर, जो भी हमारे वहाँ की शोभा रही है, जो भी हमारे वहाँ पे बेहतरीन चीजें बनाई बनाई गई हैं, उस चीज को शोकेस किया जाएगा। यहाँ पे आप एक टर्म देख रहे हो बाइनियल, ठीक है, यहाँ पे आप एक टर्म देख रहे हो बाइनियल। तो हो सकता है एग्जाम में आपको केवल और केवल क्वेश्चन टफ करने के लिए ये पूछ लिया जाए कि भैया ये बायनियल क्या होता है, जो लिखा हुआ है बायनियल ये एग्जैक्टली होता क्या है। तो बायनियल का मतलब होता है कि अगर कभी भी आर्ट वगैरह को लेकर के साल भर में कोई ऐसी वो करी जा रही है, कभी भी आर्ट वगैरह को लेकर के पूरे साल भर में कुछ ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, तो उसको कहते हैं बायनियल, ठीक है, उसको कहते हैं बायनियल। इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए।
ठीक है ना। तो यही भारत की जो सरकार है इन्होंने लॉन्च किया है Indian art architecture design biennial, इसकी ऑर्गेनाइज की गई है। और यहाँ पर जो है हमारे देश में जो भी इंपॉर्टेंट आर्ट फॉर्म्स हैं, आर्किटेक्चर्स हैं, जो भी खासियत है उन चीज़ों को यहाँ पर क्या करेंगे, उन चीज़ों को यहाँ पर शोकेस करेंगे। कब से कब तक ये होने वाला है, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये होने वाला है आप लोगों का 9 से 15 दिसंबर तक, ठीक है। कब से कब तक होने वाला है, 9 से 15 दिसंबर तक ये होने वाला है। और कहाँ पर होगा ये बड़ी बात है कि ये कहाँ पर होगा, ये रेड फोर्ट पर होगा, ठीक है। ये कहाँ पर होगा, अब ये बताओ दोस्तों रेड फोर्ट कहाँ पर है, ये होगा 9 से 15 दिसंबर रेड फोर्ट पर, ठीक है। ये इसकी खास बात थी। इसी पूरी जो सेरेमनी होने वाली है ना, इसका कर्टन रेजर, लोगो अनवीलिंग, ये सब कुछ ऑर्गेनाइज किया गया इधर, ठीक है। इसका कर्टन रेजर, लोगो अनवीलिंग, ये सब कुछ यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया है, ठीक है दोस्तों। एक और भी बात आप लोग जरा यहाँ पे सभी लोग ध्यान रखे रहिएगा कि अभी जो है अगले साल वेनिस का बायनियल होने वाला है। तो ये जो बायनियल करेंगे मतलब एक तरीके का एग्जीबिशन होगा जहाँ पे चीजों को शोकेस किया जाएगा, अलग-अलग जो है लोग आएंगे देखेंगे, जो भी आर्ट फॉर्म, आर्किटेक्चर, हर चीज को देखा जाएगा। तो ये जो बायनियल है ना, ये आप लोग देख रहे हो यहाँ पर, यही इसी तरीके का एक वेनिस के अंदर बायनियल होने वाला है अगले साल, इसी तरीके का इसी एक एग्जीबिशन जहाँ पे वो लोग अपने देश का दिखाएंगे हर, तो अलग-अलग देश से भी लोग यहाँ पर आएंगे। ये वेनिस में अगले साल होगा, वेनिस बायनियल। इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए इंडिया इस पूरी, अ, इंडिया जो है इस कॉन्फ्रेंस के थ्रू इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए खुद को क्या कर रही है, रेडी कर रही है, ठीक है दोस्तों। तो ये 2024 में होने वाला है, भारत का दिसंबर में होने वाला है 2025 के, सॉरी 2023 के अंदर ही, कहाँ पर, रेड फोर्ट। अब हमारे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर इसके पास में यहाँ पे चीजें लिखी हुई हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने होस्ट किया है एक prelude event, Indian art architecture design biennial. I A A D B का फुल फॉर्म याद रखना, क्वेश्चन में यहाँ से एग्जाम सीधा बन जाएगा, सॉरी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन सीधा बन जाएगा, ठीक है। मैं तो उमर अकमल जैसी बात कर रही हूँ, तो सीधी सीधी सी बात बन जाएगी कि आई ए ए डी बी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, कहाँ पर हो रहा है और कहाँ पे इसको होस्ट किया जा रहा है, कौन सी मिनिस्ट्री इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये कुछ पर्टिकुलर चीजें हैं जो आप सब लोगों को पता होनी चाहिए। Now the ministry of culture is with mister G Kishan Reddy, तो जी किशन रेड्डी जी को एक और आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। ओके, जी किशन रेड्डी जी के पास में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर होता है। तो यहाँ से भी सवाल बन सकता है कि ये, अ, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंतर्गत आएगा, वो इसको, अ, होस्ट कराने वाले हैं, आखिर में ये मिनिस्ट्री है किसके पास में दोस्तों, ठीक है। तो अगर ये पूछ लिया जाता है कि भैया आखिर में ये मिनिस्ट्री किसके पास में है, ये मिनिस्ट्री है जी किशन रेड्डी जी के पास में। और जी किशन रेड्डी जी का निर्वाचन क्षेत्र क्या है, निर्वाचन क्षेत्र में बोलती रहती हूँ हर बार, तो इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है दोस्तों सिकंदराबाद। क्या है, सिकंदराबाद। ओके चलो। आखिर में वही क्वेश्चन आ गया, who is the minister of culture in government of India? तो यह है जी किशन रेड्डी। अर्जुन मुंडा कौन होते हैं दोस्तों? अर्जुन मुंडा हो जाते हैं मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, मोटा। किरेन रिजिजू जी के पास में अर्थ एंड साइंस है, ठीक है। ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के पास में पोर्ट्स, ओके। तो ये बाकी लोगों की भी क्या हो गई, अलग अलग सभी की हो गई, ठीक है दोस्तों। देखो यहाँ पे लॉयल गर्ल जो है एक वायरस फैला रही है, नींद का वायरस, बोल रही है बहुत तेज नींद आ रही है। मुझे एक बात बताओ बेटा, तुम रात में कब सोई थी? अब हम लोग देखते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे इंटरनेशनल अफेयर्स की बातें कर लेंगे, ओके। क्या क्या चल रहा है। एनहांसिंग इंडियाज डिफेंस पार्टनरशिप, रक्षा मंत्री Shri Rajnath Singh visit to Italy and France. बताओ ये इटाली गए और प्रधानमंत्री को नहीं ले गए हैं, मतलब मोदी जी नहीं जा रहे हैं इटाली, ये कोई बात हुई? कितना उनको बुरा लगा होगा इसका कोई अनुमान नहीं लगा सकता है कि उन्हीं के अंदर एक मिनिस्टर जो है वो इटाली जा रहे हैं लेकिन प्रधानमंत्री को नहीं ले जा रहे हैं, और किसी जगह की बात छोड़ो इटाली नहीं ले जा रहे हैं, बताओ। ठीक है चलो, तो क्या हुआ है कि जो हमारे रक्षा मंत्री हैं, रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह जी हैं। राजनाथ सिंह जी अभी दौरे पर गए हुए थे, दौरे पर जाएंगे सॉरी, आज से 9 तारीख से जाएंगे। और ये इनकी बेसिकली ट्रिप जो होगी 9 से लेकर के अगले 4 दिनों तक की रहेगी। तो ये दो देश कवर करने वाले हैं, एक हो जाएगा आप लोगों का इटाली, एक हो जाएगा फ्रांस। ये इन दोनों देश में जाएंगे। क्या करने जाएंगे? जाहिर सी बात है कि हमारे रक्षा मंत्री जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रिलेट होगा इनका रक्षा या डिफेंस से। तो डिफेंस टाइज को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग करने जाएंगे, ठीक है। आप लोगों को शायद याद हो कि अभी मार्च के टाइम में, ठीक है, इस बार जब मार्च था तो इस बार के मार्च के टाइम में हमारे देश में कौन आई थी? मिलोनी जी आई थी हमारे देश में, ठीक है। इस बार जब अभी ये मार्च चल रहा था तो इस मार्च में हमारे देश में मिलोनी जी आई थी, ठीक है, जॉर्जिया मेलोनी। और ऐसा 5 साल में हुआ था कि कोई इटालियन प्राइम मिनिस्टर हमारे देश में आया हो। 5 साल में ऐसा हुआ था कि कोई इटालियन प्राइम मिनिस्टर हमारे देश में आया हो, जॉर्जिया मेलोनी जी आई थी। और जॉर्जिया मेलोनी जी जब आई थी तो उन्होंने उस वक्त बहुत सारी चीजें रखी थी कि कहाँ कहाँ पे दोनों जो कंट्रीज हैं ये क्या कर सकती हैं, एक्सेल कर सकती हैं, कौन कौन से क्षेत्र में मिल करके नए नए काम कर सकती हैं, ठीक है। तो ये जो है जॉर्जिया मेलोनी और हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने बहुत सारे सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया था। उसमें से जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक जैसे डिजिटल पेमेंट्स हो गए हैं, या हमारे देश में और भी कई सारे क्षेत्र हैं जिस पे इन्होंने डिस्कशन किया था कि चलो भैया हम लोग यहाँ यहाँ पे एक दूसरे के साथ में क्या कर लेंगे, एक दूसरे के साथ में मिल करके और एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। क्योंकि देखो दोस्तों, दो देश क्यों मिलते हैं, एक दूसरे के साथ में बातचीत क्यों करते हैं, उनके मिलकर बातचीत करने का यही मकसद होता है कि दोनों ही एक दूसरे को क्या करें, दोनों ही एक दूसरे की मदद करें। तो ये हमारे वहां पर दो मार्च के लगभग आई थी, दो दिन की विजिट पर मिलोनी जी, ठीक है, कौन? मिलोनी जी आई थी, कहाँ की प्रधानमंत्री हैं? इटाली की प्रधानमंत्री हैं, भारत के अंदर आई थी। बहुत सारे एस्पेक्ट्स में इन्होंने कहा था कि चलो मिलकर हम काम करते हैं। तो उसी को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए अब दोनों देश से जो अलग अलग ब्यूरोक्रेट्स हैं, अलग इनके जो काउंटर पार्ट्स हैं, आते जाते रहेंगे ताकि उस चीज को और मजबूती से आगे लेकर जा सकें। फिलहाल में क्या है, फिलहाल में हमारे रक्षा मंत्री जी गए हैं। अब चूंकि रक्षा मंत्री गए हैं तो जो इनके काउंटर पार्ट्स हैं, यानी कि जो वहां के रक्षा मंत्री हैं, उनके साथ में मिलेंगे। पहले इटाली जाएंगे, रोम में विजिट करेंगे, रोम में विजिट करेंगे तो मिलकर के डिस्कशन करेंगे कि भारत और रोम मिलकर के कैसे एक दूसरे की डिफेंस टाई को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। क्या क्या तरीके हो सकते हैं दोस्तों डिफेंस टाई को कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, खुद सोचो। अलग अलग तरीके से एक दूसरे को सपोर्ट करना, कैसे कैसे सपोर्ट कर सकते हैं, मिलिट्री एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, ठीक है, कॉम्बैट एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, कोई अच्छी तकनीक हो तो उसको शेयर कर सकते हैं कि ये हमारे पास अच्छी तकनीक है, इससे अच्छे वेपन्स बनते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं, नॉलेज एक्सचेंज कर सकते हैं, रिसर्च और डेवलपमेंट में एक दूसरे के साथ पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये क्या होता है दोस्तों, इन सबसे ये दोनों देश एक दूसरे की मदद कर सकते हैं बेसिकली। तो ये इटाली जाएंगे, फिर फ्रांस जाएंगे। और आपको पता होगा कि हमारे वहां पे जो राफेल, हमारे देश की आन बान शान है इस समय राफेल, ये हमने कहाँ से ली है? ये हमने फ्रांस से ही ली है। अभी हम लोग छब्बीस और भी राफेल जेट्स लेने वाले हैं। तो ये सारे डिस्कशन करेंगे जब हमारे रक्षा मंत्री कहाँ जाएंगे, इटाली और फ्रांस जाएंगे। अब जब ये वहां पर जाकर के होए आएंगे तब हम लोग जानेंगे कि अच्छा एग्जैक्टली क्या क्या डिस्कशन हुई हैं, उसके अंदर और क्या क्या बात थी। तो हम लोग उन सारी बातों पर फिर चर्चा करेंगे। फिलहाल में इतनी बातें जानना हमारे लिए जरूरी थी, ठीक है। अब देखो, who is the minister of defence in the government of India. अभी हम लोग को बस ये जानना है कि हाँ ये वहां गए हुए हैं, आ जाएंगे, क्या कर रहे हैं, फिर हम लोग वो देख लेंगे। अब सुनो, who is the minister of defence in government of India, बताइएगा। आप लिपस्टिक लगा कर क्यों आते हो? क्योंकि मैंने खरीदी है। खरीदी क्यों कि लगाऊं? लिपस्टिक लगा के लोग गोरे दिखते हैं, सीधी बात। चलो आंसर करो। और मैं कैमरा पे पढ़ा रही हूँ तो जरूरी है ना। हाँ चलो, तो इसका आंसर क्या है दोस्तों? The answer here is mister Amit Shah, ठीक है, सॉरी <laughs> मिस्टर राजनाथ सिंह। अमित शाह जी से बारे में मैं आपको कुछ बताने वाली थी, ये अभी कुछ किए हैं तो मैं इन्हीं को टिक कर दी। देख रहे हो विनोद मेरा हाल। ये मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन और होम अफेयर्स है। ये क्या है? ये है मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन और होम अफेयर्स। नरेंद्र मोदी जी तो हमारे प्रधानमंत्री और कई संस्थाओं के चेयरपर्सन भी इसी के साथ साथ में हैं। Nitin Gadkari ji road transport highway देख रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब अगर मैं आपसे पूछूं कि नितिन, हाँ सॉरी, राजनाथ सिंह जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है क्या, तो आप क्या बताओगे? अगर मैं आप लोगों से ये पूछती हूँ कि राजनाथ सिंह जी की क्या कॉन्स्टिट्यूएंसी है? तो आपका क्या आंसर होगा? लखनऊ। ठीक है, और अगर ये आपको पता नहीं है तो इस बात की मैं कड़ी निंदा करती हूँ। चलो, इंडिया को री इलेक्ट कर लिया गया है, ये हमारी दूसरी खबर आ गई। यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, भारत को री इलेक्ट किया गया है Asia Pacific Institute for Broadcasting Development General Conference for third consecutive term. ठीक है, खबर में हम क्या देख सकते हैं, खबर में हम देख सकते हैं कि भारत को तीसरी बार लगातार Asia Prashant Institute for Broadcasting Development के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तीसरी बार, बड़ी बात है यार कि एक ही देश को तीसरी बार चुना जा रहा है। एआईबीडी हम पहले समझते हैं कि एआईबीडी क्या है। यहाँ पर आप लोग देख रहे हो ना, आपके सामने में एआईबीडी करके लगा हुआ है, which is what, which is Asia Pacific Institute for Broadcasting Development. यहाँ पे लिखा भी हुआ है Asia Pacific Institute for Broadcasting Development. तो इसका काम क्या होता है, जो एशियन पैसिफिक रीजन है, ठीक है, ये जो एशियन पैसिफिक रीजन होती है, इस पर्टिकुलर रीजन में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को डेवलप कराना। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का मतलब समझते हो क्या है, जैसे न्यूज हो गई आपकी जो आप लोग टीवी में देखते हो, ठीक है, या जैसे आप लोग मान लो कि आ, ये भी मैं कहूंगी तो सोशल मीडिया पे आप देख रहे हो, लेकिन कभी भी जब आप लोगों को जो मीडिया मिल रही है वो इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से मिल रही है, ठीक है, जो भी ऐसी चीजें मिल रही हैं आपको इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से मिल रही हैं, उसी को हम कहते हैं ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है। इसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की डेवलपमेंट कराने के लिए, इसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की डेवलपमेंट कराने के लिए ये बॉडी बनाई गई थी Asia Pacific Institute for Broadcasting Development. इसको बनाया गया था इन द ईयर 1977, 1977 में ये बन गई थी दोस्तों। क्यों बनाई गई थी वो मैंने आप लोगों को बता दिया। अब इसकी अभी 21वीं जनरल कॉन्फ्रेंस मीटिंग हो रही थी, अभी फिलहाल में इसकी 21वीं, ध्यान से सुनो मैं क्या कह रही हूँ, जनरल कॉन्फ्रेंस मीटिंग कह रही हूँ। अभी मैं एनुअल कॉन्फ्रेंस की बात करूंगी तो उसको जनरल से कंफ्यूज मत कर देना, ठीक है। तो इसकी अभी 21वीं जनरल कॉन्फ्रेंस मीटिंग हो रही थी और इसी मीटिंग के दौरान इन्होंने कहा कि देखो हम लोग भारत को दोबारा से इलेक्ट कर रहे हैं कि भारत हम हम लोगों की अध्यक्षता करने वाला है, इस पर्टिकुलर बॉडी की फिर से भारत अध्यक्षता कर रहा है। भारत में कौन, अगर मैं कहती हूँ भारत तो ऐसा थोड़ी ना कि इंडिया उठ के चला जाएगा, भारत की तरफ से ये कौन करता है, Prasar Bharati, ministry of information जो है वो उसको रिप्रेजेंट करती है और वो इसकी अध्यक्षता करते हैं। फिर जो भी नए नए स्टेप्स लेने होते हैं, जो भी नई चीजें आती हैं, वो मिलकर के वही डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो भारत की तरफ से ये इनकी क्या करने वाले हैं, ये इनकी, हाँ, ये इनको रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पर। और अभी जैसा मैंने आपको बताया यही खबर आई है, जब 21वीं जनरल कॉन्फ्रेंस और एसोसिएट की मीटिंग चल रही थी, जिसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था, जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे गौरव द्विवेदी। बहुत ध्यान से सुनिएगा, अभी मीटिंग हो रही थी 21वीं जनरल कॉन्फ्रेंस की, एआईबीडी की 21वीं जनरल कॉन्फ्रेंस की मीटिंग हुई थी, इसकी अध्यक्षता कर रहे थे गौरव द्विवेदी। गौरव द्विवेदी प्रसार भारती के सीईओ होते हैं, वही इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। तभी ये डिसाइड किया गया कि भारत फिर से इनकी अध्यक्षता करने वाला है, यानी फिर से यही इसकी अध्यक्षता करेंगे अगले साल भी, ठीक है।
अब देखो यहाँ तो हमने ये पढ़ लिया, एग्जाम में आपको कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन कैसे आएगा कि AIBD की कौन से नंबर की एनुअल कॉन्फ्रेंस हुई है इस साल। तो हम क्या सोचेंगे, 21वीं हमने देखी, हम वहां पे 21 करके आ जाएंगे, लेकिन जो इनकी एनुअल कॉन्फ्रेंस हुई है वो इस साल 48 होगी। इस साल इनकी 48वीं, ये तो जनरल कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस है, एनुअल इज डिफरेंट, तो एनुअल इनकी 48 होगी जो इस साल होगी, ठीक है, 48 एनुअल कॉन्फ्रेंस। और ये होगी कहां पर? ये होगी मॉरिशस के अंदर। पिछले साल जो 47th हुई थी ये न्यू दिल्ली में हुई थी, ठीक है। 48 कब होने वाली है? 2023 में होने वाली है। किसकी? AIBD की मीटिंग होने वाली है। अच्छा, AIBD का सेक्रेटरिएट कहाँ पर है? ये एक संस्था है तो इसका कुछ ना कुछ सचिवालय या अध्य-, अ, वो होनी चाहिए ना, हेड ऑफिस, तो इनका सेक्रेटरिएट होता है कुआलालंपुर। वो पॉइंट याद रखना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में वहां से सवाल बन सकते हैं, ठीक है। In which country are headquarter of Asia Pacific Institute for Broadcasting Development located? बताइएगा सभी, कहां पर है? Yes, okay okay Shri, I hope तुम्हें सेशन अच्छा लग रहा है and you are enjoying it, है ना। So the answer here will be what? Malaysia. Okay, अगला, यार ये तो बड़ी डिस्टर्बिंग न्यूज थी। मतलब आप बैठे रहते हो इजराइल पे हमला हो गया, जब ये बोला जाता है ना कि इजराइल पे हमला हो गया तो कोई दूसरी बात सोचता भी नहीं है। इजराइल पे हमला हुआ है, जाहिर सी बात है हमास की तरफ से हुआ होगा। अब हमास ये नहीं सोच रहा है कि इस, इस बार अगर हमास को ना धूल में मिलाया जा सकता है, इजराइल अगर अपने पे आ गया तो हमास को खत्म कर देगा एकदम, ठीक है। लेकिन खैर, तो ये अभी दो दिन पहले की बात है, शायद से सैटरडे की ही बात है। ओके, अ, अभी मैं, मुझे पता था कि आज के सेशन में हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी डिस्कस कर रहे हैं, वो ऑलरेडी एक लेंथी न्यूज़ हो जाती है और मंडे को ऑलरेडी बहुत सारी न्यूज़ होती हैं, तो मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें इसमें नहीं लगाई हूँ। कल के सेशन में मैं आपको ये थोड़ा मैप से समझाने की कोशिश करूंगी कि ये क्या माजरा है पूरा, ठीक है। अभी जो हम लोग समझ सकते हैं वो समझ लो, क्योंकि आठ बजे से आपकी क्लास हो जाती है फिर से दूसरी भी, है ना। हाँ, जरा ध्यान दीजिएगा, पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ मिलेगी, ठीक है, ऐसा नहीं है नहीं मिलेगी, मिलेगी, थोड़ा सा सब्र कर लो। तो खबर ये है कि इजराइल पे अभी जो है दो दिन पहले हमास की तरफ से अटैक हुआ और जो ये गाजा स्ट्राइप पे जो सोल्जर्स वगैरह थे, ठीक है, इजराइल को, ये इजराइल पैलेस्टीन, ठीक है, जो हमास है, इनका आपस में बहुत दिनों से ऑलरेडी बहुत समय से इनका बहुत पुराना आपस में क्या है, टकराव है। अभी वही बढ़ गया एकदम से, जो हमास है इन्होंने बहुत सारी मिसाइलें दाग दी बिना कुछ बताए। ये पहले के समय में हम लोग ऐसे वॉर सुनते थे ना कि ये जो देश है वो हमारे देश पे वॉर कर दिया, ऐसे कर दिया, ये हम लोग सुनते थे जैसे कारगिल टाइम पे।
अभी के समय में हम ऐसा नहीं सुनते थे कि कोई ऐसे बैठा हुआ है, सामने वाला देश उस पर वॉर कर दिया, लेकिन अभी ऐसा हुआ है फिलहाल में। गाजा स्ट्राइप होती है इसराइल के पास, मैं जैसा आपको कह रही हूँ, कल मैं आपको ये मैप में दिखा दूंगी पूरा पूरा। तो वहां से क्या किया है, वहां से उन्होंने हमला कर दिया है इसराइल के ऊपर, ठीक है। और इसराइल के बहुत सारे लोगों की, मतलब ऐसा आंकड़ा था ढाई सौ, लेकिन बहुत ज्यादा हो गया होगा, तीन चार सौ लोगों की डेथ हो गई होगी, बहुत सारे लोग इंजर्ड हैं। लोग बिल्कुल उसमें थे, शौक में थे, ये क्या हो गया। बोल भी रहे थे कि भैया हमें बहुत बुरी तरह से वो बनाया जा रहा है, मतलब हमारे साथ में बहुत बुरा हो रहा है, हमारी मदद करो। ये लोग ऐसे ओपनली बोल रहे हैं। सभी देश ने अपनी तरफ से इनको वो भी दिया है कि सांत्वना भी दिया है कि हमास ने ये गलत किया है और इजराइल के साथ में जो हो रहा है हम उनके साथ खड़े हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी का भी ये एक ऐसा ट्वीट था जहां पे उन्होंने बोला था कि हम इजराइल को पूरा सपोर्ट करते हैं, कोई भी यार हमास को नहीं करेगा, ठीक है। हमास पैलेस्तीन इसको, ये रिकॉग्नाइज्ड भी नहीं है, पैलेस्तीन जो रीजन होता है वेस्ट बैंक करके आपको इजराइल के पास दिखेगा, ये यूनाइटेड नेशन में रिकॉग्नाइज जगह भी नहीं है, ठीक है। लेकिन इनकी अपनी मांग है, इनके अपने टकराव हैं, वो आए दिन लगते रहते हैं। तो इजराइल के पास उनका एक डोम सिस्टम है कि अगर कभी ऐसा अटैक होता है तो डोम उसको क्या करेगा, डोम उसको रिप्लाई करेगा, हाँ डोम उसको बचा सकेगा। लेकिन इन्होंने जो अटैक किया है ना, वो ऑल ऑफ अ सडन एकदम दे दनादन दे दनादन अटैक करना शुरू कर दिया था। इतने सारे अटैक कर दिए गए थे जिसकी वजह से इतने अटैक हो गए थे, जिसकी वजह से जो इजराइल है वहां के बहुत लोग ग्रसित हो गए। सोल्जर्स को इन्होंने बंदी बना लिया है, बंदी बनाकर रख लिया और कहा है कि अब ये हमारे बेनिफिट में, ये हमारे लिए एडवांटेज है। क्यों इनके लिए एडवांटेज होगा आ, हमास के लिए? क्योंकि इजरायलियों को जब ये बंदी बनाएंगे तो अपनी शर्तें रखेंगे कि हमारी ये शर्त है, इसको पूरी करो तो हम देंगे। तो जो भी सोल्जर्स थे ना, जो इजराइल के हमास या गाजा स्ट्राइप के पास में तैनात थे, उनको एकदम से इन्होंने कैप्चर कर लिया, अपने पास में बंदी बना लिया। ऐसी एक घटना 2005 में भी हुई थी जब इन्होंने एक इजरायली को अपने वहां पर, जो हमास है वो एक इजरायली को अपने वहां पर बंदी बना लिया था और उसके बदले में उन्होंने एक हजार पैलेस्टीनियन रिफ्यूजी को छुड़ाया था। तो ये कुछ ऐसा कर सकते हैं। इसके लिए ऑलरेडी जो है इजराइल की जो भी गवर्नमेंट है वो ऑलरेडी बिल्कुल उजागर हो चुकी है। उन्होंने ये भी कहा है कि हम इस, अभी फिलहाल में उनका एक ऐसा ट्वीट आया था जहां पे उन्होंने कहा था हम हमास से ऐसा बदला लेंगे जो उन्होंने सपनों में नहीं सोचा था, जिसके बारे में वो कल्पना नहीं कर सकते हैं। तो ये उनका ट्वीट आ चुका है कि वो कुछ बहुत बड़े लेवल पे करने वाले हैं हमास के साथ। और जाहिर सी बात है यार, अगर वो अपने पे उतर आए तो हमास को मिट्टी कर देंगे पूरा, ठीक है। खैर तो अभी फिलहाल में ये खबर है, कल हम लोग इसको थोड़ा और डीप में डिस्कस करेंगे, कल हम लोग इसके बारे में और बहुत सारी चीजों को देखेंगे, ठीक है। लेकिन अभी के लिए इतना समझ लेते हैं। तो वही है कि इजराइल पे एक अनप्रेसिडेंटेड पांच हजार रॉकेट, सोचो यार कितनी बड़ी चीज है, इतने सारे रॉकेट मारे हैं, कितने लोगों की मृत्यु हो गई बेचारों की गाजा से। और फिर उन्होंने स्टेट ऑफ वार डिक्लेयर कर दिया। फिलहाल में प्राइम मिनिस्टर कौन है इजराइल के, बताइएगा। नेतन्याहू जी हैं, जो बाइडेन, ऋषि सुनक, मोहम्मद शतय या फिर इसाक हर्जोग, बताइएगा फटाफट।
हाँ, ये लास्ट वाला नाम आप लोगों को शायद सुना सुना लगता होगा, ये प्रेसिडेंट हो जाते हैं, ठीक है, ये प्राइम मिनिस्टर हैं। जो बाइडेन को कहाँ भेज दिया जाए, यूएसए भेज दिया जाए। ऋषि सुनक जी को कहाँ भेज दिया जाए, यूके भेज दिया जाए। अच्छा, मोहम्मद शतई आप लोगों को दिख रहे हैं, ये कौन है दोस्तों? इस मंथ में मेला घूमने ज्यादा मिलेगा, मेला घूमने, अच्छा ये बात कहाँ से आ गई। अच्छा सुन लो, ये जो है ना ये फलस्तीन के हैं पॉलिटिशियन मोहम्मद इश्ताए, और फलस्तीन के जो है ना, ये फलस्तीन को जो देखते हैं मतलब वहाँ के जो लीडर हैं वो तो इस पूरी घटना को कंडेम तक नहीं किया, उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं, तो वो कहें कि चलो ठीक है इन्होंने ऐसा ऐसा कर दिया, उन्होंने कुछ भी इसमें कंडेम नहीं किया। ये बहुत ज़्यादा मतलब एक अजीब सी बात थी कि इतनी बड़ी घटना के बाद भी आपने कुछ नहीं बोला। ये बहुत अच्छी खबर है, बहुत इंपॉर्टेंट। यूरोपियन यूनियन ने अप्रूव किया है पहला green bond standard in the world to combat green washing. Brain wash का मतलब आप सभी समझते होगे, ठीक है, ब्रेन वॉश का मतलब आप सभी समझते होगे शायद से। आज जरा हम लोग ग्रीन वॉश समझेंगे कि ये ग्रीन वॉशिंग क्या होती है, ठीक है। कोका कोला के ऊपर इसका बहुत आरोप है कि कोका कोला ये बहुत ज्यादा करता है। ग्रीन वॉशिंग का मतलब क्या होता है ना दोस्तों, कि कोई कंपनी है वो आपसे कहेगी, कोई कंपनी निवेशकों से कहेगी, जैसे जो निवेशक होते हैं उनके ऊपर भी ये एक दबाव सा होता है कि भैया आप जो निवेश कर रहे हो अपने पैसों को, उसको किसी ग्रीनरी पर्पस में करो, यानी किसी ग्रीन बॉन्ड में करो। ग्रीन बॉन्ड का क्या मतलब होता है दोस्तों? ग्रीन बॉन्ड का सीधा सा मतलब होता है एक ऐसा बॉन्ड जिससे जो भी पैसा मिलेगा उसको एनवायरनमेंट के भले के लिए लगाया जाएगा, ठीक है। तो ऐसे रोड्स में लगाओ जो सस्टेनेबल हो, ऐसे बिल्डिंग्स बनवाओ जो सस्टेनेबल हो, अपने वहाँ पे स्पेस को ऐसा करो जो ग्रीनरी वो करे, एफिशिएंट हो, ऐसी चीज़ों में आप पैसे लगाओ, ठीक है। ये एक छोटी सी बात है। फिलहाल में क्या खबर है? फिलहाल में ये है कि कुछ कंपनीज ग्रीन वॉशिंग करती हैं, वो अपने इन्वेस्टर से कहती हैं आप हमें पैसे दो, हम इसको ग्रीन बॉन्ड में, इसको ग्रीन एनवायरनमेंट में लगाएंगे, लेकिन एक्चुअली वो उसका कुछ ऐसा करती नहीं है। वो फॉल्स क्लेम करती हैं कि हमने आपके पैसे को किसी ग्रीनरी रिलेटेड प्रोजेक्ट में लगाया, पर वो ऐसा करती नहीं, तो ये ग्रीन वॉशिंग करती हैं। अब यूरोपियन यूनियन इस पे इतना बड़ा स्टेप क्यों ले रहा है, क्यों यूरोप, अब भारत भी है, एशिया रीजन हो गया, अफ्रीकन रीजन हो गया, इंडो पैसिफिक, एशियन पैसिफिक, तमाम रीजन है, इसमें यूरोपियन यूनियन को क्या लग गई? यूरोपियन यूनियन इस पे इतना बड़ा स्टेप इसलिए लेने को कह रहा है क्योंकि यूरोपियन यूनियन पूरे विश्व में सबसे ज्यादा पैसे या सबसे ज्यादा लगाता है ग्रीन बॉन्ड के अंदर। जितना भी होता है उसका 3.5% अप्रॉक्स अकेला यूरोपियन यूनियन में आता है पूरे विश्व का। तो इन्होंने कहा है कि इस समय ग्रीन वॉशिंग वाला कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा चल रहा है और ये जो ग्रीन वॉशिंग वाला कॉन्सेप्ट है ये इतना होना नहीं चाहिए, इसको कम होना चाहिए। इसलिए इसको कम करने के लिए इन्होंने कहा है कि हम कुछ स्टैंडर्ड लेकर के आएंगे, कोई भी अगर ग्रीन बॉन्ड लाता है तो।
और अगर वो इस चीज को फॉलो नहीं करता है तो फिर उसके ऊपर कार्रवाई होगी। इन्होंने ये भी कहा है कि जो भी आप पैसे लोगे ग्रीन बॉन्ड के जरिए उसका पचासी परसेंट वही उसी सस्टेनेबल तरीके से लगाना चाहिए, उसी टैक्सोनॉमी में लगाना चाहिए जो हम कह रहे हैं, उससे अलग नहीं होना चाहिए। तो ये यूरोपियन यूनियन कुछ अपनी तरफ से लेकर आया है, क्योंकि ग्रीन वॉशिंग वाला मसला बहुत चल रहा था। कोका कोला इसके लिए बहुत बदनाम है कि वो इन्वेस्टर से पैसे लेके और उसको ग्रीनरी प्रोजेक्ट्स में एग्जैक्ट ना इन्वेस्ट करके दूसरी दूसरी जगह कर देता है, ठीक है। इसलिए जो है इन्होंने कहा है कि भाई हम लोग अपनी तरफ से ये ग्रीन वॉशिंग के लिए नए स्टैंडर्ड लेकर के आ रहे हैं, सभी देशों को इसको फॉलो करना होगा, ठीक है। अब ये बताओ जरा यूरोपियन यूनियन में कितने देश होते हैं, जल्दी जल्दी बताना दोस्तों। <laughs> सारे बच्चे परेशान हैं, क्या पीडीएफ मिलेगी, क्या पीडीएफ मिलेगी, तुम्हें क्या लगता है? गाजा स्ट्राइप और फलस्तीन अब मैप से हट जाएगा, पुतिन साहब कह रहे हैं ये बात, ओके। हाँ तो मैं पूछ रही हूँ कि यूरोपियन यूनियन के अंदर कितने नेशंस होते हैं, मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? 27, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा 27। 19 क्यों कहते हो यार तुम लोग? 19 जी ट्वेंटी को लेकर तो नहीं कहते हो तुम लोग? मिलेगा मिलेगा पीडीएफ मिलेगा, तुम लोग घबराओ नहीं मेरे साथियों, पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ आज तो मिल ही रहा है, थर्सडे को भी मिलेगा, ठीक है। और अब हर हफ्ते में दो दिन सेट रहेगा जब आपको पीडीएफ मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। Corporate social responsibility is not same, वो डिफरेंट होता है। Who is the president of European Union? ठीक है, यूरोपियन यूनियन की प्रेसिडेंट कौन है बताइएगा, बताओ भाई, नहीं बताओगे। इसका आंसर है उर्सुला वंडर लियन। फ्रैंक वॉल्टर क्या है, कौन है, सॉरी फ्रैंक वॉल्टर किस पोजीशन पर है? ये प्रेसिडेंट ऑफ जर्मनी है। कौन है दोस्तों? President of Germany. Olaf Scholz क्या है? Chancellor of Germany. Emmanuel Macron को हम लोग कहाँ भेज सकते हैं? इनको भेज सकते हैं हम लोग फ्रांस, ठीक है। तो इसका आंसर क्या था? Ursula von der Leyen. Summits और कॉन्फ्रेंसेस की फटाफट बातें कर ले हम लोग, क्योंकि एज यूजुअल टाइम बहुत ज्यादा हो चुका है।
इनॉग्रल हुआ है pathology conference hosted by Haryana chapter of IAPM, ठीक है। तो क्या है ये आईएपीएम क्या है, जरा हम लोग देख लें। कुछ है वह ऐसी चीज नहीं, मतलब फिर भी जानना तो जरूरी है ही, क्वेश्चन तो बन भी करेगा। आईएपीएम क्या होता है ना दोस्तों, आईएपीएम हो जाता है आप लोगों का Indian association of pathologist and microbiologist, ठीक है, Indian association of pathologist and microbiologist, ठीक है, ये हो जाता है आईएपीएम का फुल फॉर्म। हाँ सर, अरे हाँ सर, हाँ भाई चलो, तो जरा ध्यान दीजिएगा सभी लोग, हम क्या बात कर रहे थे सर, एनालिटिक्स, हाँ तो हम क्या बातें कर रहे थे दोस्तों, हम यहाँ पर बातें कर रहे थे कि हम यहाँ बातें कर रहे थे कि ये इंडियन एसोसिएशन ऑफ पैथोलॉजिस्ट और माइक्रोबायोलॉजिस्ट, ठीक है, ये आईएपीएम होता है। इसमें जो हरियाणा चैप्टर यानी कि जो हरियाणा राज्य है ये अपने वहां पर होस्ट कर रहा है ऐसा पहला एक कॉन्फ्रेंस टाइप का। इस कॉन्फ्रेंस को कहाँ किया जा रहा है, तो आप लोग ईएसआईसी शायद सुने होंगे, ईएसआईसी यानी कि एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। ये जो ईएसआईसी होता है इनके हॉस्पिटल्स भी होते हैं, तो इनका एक हॉस्पिटल है हरियाणा में, उस हॉस्पिटल में इस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया गया है। हरियाणा के जो मेंबर्स हैं किसके, IAPM Indian association of pathologist और माइक्रोबायोलॉजिस्ट, वो लोग इसको होस्ट किए हैं। अब यहाँ पे इन्होंने डिस्कशन किया है कैसे पैथोलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी सेक्टर को और एक्सेल करा सकते हैं, ऐसा हम लोग क्या कर सकते हैं कि ये दोनों सेक्टर्स मिलकर के और ज्यादा बूम करें और क्या क्या नए नए स्टेप्स इसके अंदर लिए जा सकते हैं। यहाँ पर सारी की सारी ऐसी डिस्कशंस की गई हैं दोनों, आ, मतलब इनके द्वारा। और ये जो पूरा कॉन्फ्रेंस हुआ है इसकी अध्यक्षता या इसके चीफ गेस्ट कौन थे, तो इसके चीफ गेस्ट थे ईएसआईसी के चीफ जो कि मिस्टर डॉक्टर राजेंद्र कुमार है। डॉक्टर राजेंद्र कुमार जी, जी ने यहाँ पर कॉन्फ्रेंस को एड्रेस किया है। उन्होंने बोला है कि किस तरीके से धीरे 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 ईएसआईसी के हॉस्पिटल्स ने बूस्ट किया है, कैसे हमारा देश धीरे धीरे माइक्रोबायोलॉजी और पैथोलॉजी, आप लोग जानते होंगे ना जो टेस्टिंग वगैरह हम लोग देते हैं खून वून का होने को, कैसे सेक्टर और एक्सेल कर सकता है, क्या क्या किया गया, ये सब हुआ है। कुछ और है नहीं, लेकिन आईएपीएम का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, कौन से राज्य ने अपने वहां पे इसका एक कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया था, ये दोनों चीजें आप लोगों को पता होनी चाहिए ताकि अगर एग्जाम में आए तो आप लोग इसको आसानी से कर सको। ठीक है दोस्तों, किसी को कोई दिक्कत दुख परेशानी यहाँ पर फरीदाबाद के अंदर इसको किया गया है, कहाँ किया गया है, फरीदाबाद के अंदर किया गया है। चीफ गेस्ट कौन थे, जैसा मैंने आप लोगों को बताया, चीफ गेस्ट थे डॉक्टर राजेंद्र कुमार जो कि डायरेक्टर जनरल होते हैं ईएसआईसी के। ओके, एडिटोरियल मैं तुम लोगों को पढ़ा दूं क्या आज? मैं एडिटोरियल तो पढ़ा दूंगी, लेकिन एडिटोरियल से रिलेटेड वोकैब वोकैब नहीं पढ़ा पाऊंगी। <laughs> हाँ, इनॉग्रल पैथोलॉजी कॉन्फ्रेंस होस्ट किया गया Haryana chapter of IAPM। Who is the chief minister of Haryana? बताइएगा फटाफट दोस्तों, हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? बताऊंगी बताऊंगी, लिंक फॉर नोट्स आपको मिल जाएंगे, सब्र करो, सब बताऊंगी, दो मिनट रुके रहो, ठीक है। मिलेगा, लिंक मिलेगा, ऐसा नहीं है कि झूठ बोल रही हूँ, मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको सब्र करना। हाँ भाई, तो आपसे क्या पूछा हुआ था, हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? ये हैं मनोहर लाल खट्टर। योगी आदित्यनाथ कहाँ के होते हैं दोस्तों? यूपी के होते हैं। अशोक गहलोत कहाँ के होते हैं? राजस्थान के होते हैं। शिवराज सिंह चौहान कहाँ के होते हैं? मध्य प्रदेश के होते हैं। नीतीश कुमार कहाँ के होते हैं? बिहार के होते हैं, ठीक है। अगला देख लो, keynote address by Union Home Minister Shri Amit Shah as chief guest at 49th All India Police Science Congress in Dehradun Uttarakhand, ठीक है। तो अभी ये 49th एडिशन हो रही थी, किस चीज की 49th एडिशन थी? All India Police Science Congress की। किस चीज की थी? All India Police Science Congress की। अभी ये होस्ट किया जा रहा था, इसको होस्ट किया गया है देहरादून के अंदर। यहाँ पर चीफ गेस्ट हमारे मोटा भाई यानी कि अमित शाह जी थे। उन्होंने यहाँ पर स्पीच दी है और बताया है कि कैसे 2019 के बाद से हर एक सेक्टर में कैसे बदलाव आया है, कैसे भारत क्या किया एक्सेल किया। अच्छा, ऐसे जो कॉन्फ्रेंस होते हैं इनको करने का क्या मकसद होता है, क्यों इस तरीके के कॉन्फ्रेंस किए जाते हैं? तो दोस्तों देखो, ऐसे कॉन्फ्रेंस कभी भी इसलिए किए जाते हैं ताकि पता चल सके कि हमारा देश किस पोजीशन पे है, हमारे देश में क्या क्या नई नई चीजें हुई हैं, कहाँ कहाँ हम लोग एक्सेल कर रहे हैं, कोई ऐसी जगह है जहाँ पे हम वैसा नहीं कर पा रहे हैं जैसा हमें करना चाहिए था। ये सारी चीजों को लेकर के बैठकी की गई है और इस बैठकी के अंदर जो है बहुत लोग शामिल थे। इस पूरी बैठकी की अध्यक्षता कौन कर रहा था? अमित शाह जी कर रहे थे। तो उन्होंने बोला है कि देखो भाई, हमारा देश 2019 के बाद से हर एक सेक्टर में बहुत अच्छे से तरक्की कर रहा है। पुलिस तो एक बहुत इंटीग्रल पार्ट है किसी भी सोसाइटी की, किसी भी देश की, तो उनके लिए तो और ज़्यादा ज़रूरी है कि वो सही से डेवलपमेंट करे। तो इस All India Police Science Congress में इन्होंने इन सारी बातों की क्या करी है, डिस्कशन करी है। दोस्तों ये आप लोगों को याद रखना होगा कि इसका ये कौन सा एडिशन हुआ था, तो ये एडिशन था फोर्टी नाइन्थ, ठीक है। कहाँ पर हुआ था ये, आ, किया गया था आप लोगों का उत्तराखंड के अंदर, ठीक है। कहाँ पर किया गया था? उत्तराखंड के अंदर किया गया था। और इन्होंने कहा है कि ये जो पुलिस साइंस कांग्रेस हो रहा है इस साल का, ये अमृत काल का पहला हो रहा है, ये अमृत काल का पहला पुलिस साइंस कांग्रेस हो रहा है। अमृत काल का क्या मतलब है? पचहत्तर साल कंप्लीट होने के बाद अगले सौ साल तक, जो ये पच्चीस साल हैं, इस पच्चीस साल में भारत एकदम एक नया री मतलब एक नया डेवलप्ड नेशन बन करके आएगा। अमित शाह जी कह रहे थे कि ये अमित शाह जी क्या कहते हैं, नरेंद्र मोदी जी का एक्चुअली ये बयान है कि अगले 25 साल में भारत 100 साल ऑफ, क्योंकि हमारे 75 साल ऑलरेडी अब कंप्लीट हो चुके हैं आजादी के, तो जब आजादी का 100 साल कंप्लीट होना, भारत हर एक सेक्टर में कुछ बड़ा करा रहे, कोई ऐसा सेक्टर हो ही ना जिसमें भारत पीछे रहे, हर एक सेक्टर में भारत को बहुत आगे रहना है, ठीक है। ये इनका बयान था। तो उन्होंने वही कहा है कि हम हर एक सेक्टर में बहुत आगे रहेंगे, पुलिस इंटीग्रल पार्ट है तो उसके लिए तो हमें कुछ ऐसा करना ही चाहिए। यही सारी डिस्कशंस इन्होंने आपस में मिलकर के बैठ करके करी है, ठीक है। चलो अब हम लोग इससे ज्यादा इसमें और डिस्कशन नहीं करेंगे, जो और चीजें होंगी वो हम लोग फिर देखेंगे। फिलहाल में हमारे लिए इंपॉर्टेंट था जो हम सभी लोगों ने देख लिया, ठीक है। किसकी बात हो गई? All India police science congress की बात हो गई, ठीक है। Who is the chief minister of Uttarakhand? ठीक है, ये हो जाएंगे फिर से UP, Rajasthan, MP, none of the above. अच्छा, उत्तराखंड के गवर्नर कौन है दोस्तों? Who is the governor of Uttarakhand? Gurmeet Singh, Gurmeet Singh, ठीक है। तो गवर्नर को याद रखे रहेगा, गवर्नर होते हैं। मुझे मन कर रहा है मैं भी पहाड़ पे घूम के आऊं, उधर आंचल मैम दो राउंड पहाड़ का मार ली, इधर मैं एक भी नहीं मार पा रही हूँ। बताओ दोस्तों, विनोदों सोचो। अगला देख लो, अपॉइंटमेंट न्यूज है, तो इसमें क्या है, रिलायंस जियो मार्ट ने एम एस धोनी को अपना क्या अपॉइंट किया है, ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है, ठीक है। एम एस धोनी में एक चमक है जो शाहरुख खान में है और शायद किसी में नहीं है। <laughs> तो ब्रांड एम्बेसडर क्या होता है दोस्तों? ब्रांड एम्बेसडर का मतलब होता है कि ये उस ब्रांड को एंडोर्स करेंगे, उसके बारे में लोगों को प्रचार के जरिए बताएंगे कि मैं इसका यूजर हूं, आप भी बनो, ठीक है। तो दोस्तों अगर कल को तुम लोग बाई चांस कोई ऐसा ब्रांड ब्रांड लेकर के आ रहे हो, कुछ नया बनाने की सोचो, तो तुम लोग मुझे ब्रांड एम्बेसडर बना सकते हो। मैं बहुत ही कम पैसों में तुम्हारा ब्रांड एंडोर्स कर दूंगी। अब तुम लोग बोलोगे ये क्या ब्रांड एंडोर्स करेंगे, इनसे अच्छा तो हम ही कर लेंगे। वो बात भी सही है, बस मुझे पैसे मिलेंगे और तुम्हें एक थोड़ा बहुत पॉपुलर चेहरा मिलेगा। <laughs> तो देखो कुछ है नहीं इसमें। एम एस धोनी जी को अभी क्या बनाया गया, ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है रिलायंस जियो मार्ट का, ठीक है। Who has been appointed as brand ambassador of Jio Mart? MS Dhoni. MS Dhoni आजकल खूबसूरत लग रहे हैं बाल बनवा के अच्छे से। इंपॉर्टेंट डेज देखो, 92nd Indian Air Force Day October 2023, ठीक है। ये बहुत प्यारी चीज है, पैसा ही पैसा होगा, पैसे में खेलूंगी मैं, पैसे में, है कि नहीं दोस्तों? मजे आ जाएंगे पूरे मुझे तो।
हाँ, तो अब हम लोग जरा बात करते हैं इंडियन एयरफोर्स की, ठीक है। तो हमारे इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की तीन विंग्स होती हैं, जिसमें एक इंडियन एयरफोर्स होती है, ठीक है। तो इसका काम क्या होता है, जो इंडिया की एयर स्पेस है उसको क्या करना, उसको और डेवलप करना और कंडक्ट करते रहना एरियल वॉरफेयर को। इसको जो एस्टैब्लिशमेंट किया गया था, इसका ये किया गया था 8 अक्टूबर 1932 को। 8 अक्टूबर 1932 की, 1932 में इसकी क्या की गई थी, एस्टैब्लिशमेंट की गई थी। और तब ये ब्रिटिश एम्पायर के अंदर आता था, auxiliary air force of British empire, ठीक है, जिसको इंडियन एविएशन सर्विस जो है वर्ल्ड वार टू में इसकी बहुत ज्यादा यूज भी की गई थी। जब इंडिया को यूके से, ब्रिटिश से आज़ादी मिल गई उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद से ये हमारे देश का, ठीक है, उसके बाद से ये क्या हुआ था, उसके बाद से इसका जो नाम था वो बदला। पहले पहले इसका नाम था रॉयल इंडियन एयरफोर्स, ठीक है, पहले पहले इसका नाम था रॉयल इंडियन एयरफोर्स। 1950 में रॉयल वर्ड को हटाया गया है, 1950 में रॉयल वर्ड को हटाया गया है, उसके बाद से इसका नाम हो गया है इंडियन एयरफोर्स। तो अभी फिलहाल में क्या है, इंडियन एयरफोर्स है। अगर आपसे कभी पूछा जाता है कि इंडियन एयरफोर्स की सुप्रीम कमांडर कौन है, तो इंडियन एयरफोर्स की जो सुप्रीम कमांडर है वो है द्रौपदी मुर्मू जी, याद रखिएगा कौन है, supreme commander of Indian air forces miss Draupadi Murmu. अब देखो कल जो है ना इंडियन एयरफोर्स का सेलिब्रेशन हो रहा था, प्रयागराज के अंदर हो रहा था। आज उससे बहुत सारी नई नई चीजें निकल करके आएंगी, कहाँ पर हुआ है, क्या क्या हुआ है, वो सारी चीजें आज बताई जाएंगी। उसके बारे में हम लोग कल के सेशन में फिर डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी तो 9 तारीख है, 9 तारीख का सुबह छः बजे ही, साढ़े छः बजे से ही क्लास शुरू हो गई है। तो आज जब आठ अक्टूबर आठ अक्टूबर की जो भी सेलिब्रेशन हुई होगी, उसकी जो भी इंपॉर्टेंट बातें आज निकल करके न्यूज में आएंगी, वो सब कल हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं दोस्त, ठीक है, कल की क्लास में। खैर, तो इस बार का जो थीम था ये था IAF air power beyond boundaries. ये इस बार आईएएफ की सेलिब्रेशन का थीम था, एयर पावर बियॉन्ड बाउंड्रीज, ठीक है। इसको आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत सारे सवाल यहाँ से आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। हर साल 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अभी अनिल चौहान जी हैं, और चीफ ऑफ एयर स्टाफ याद रखिएगा मार मैम आप मेरे, हाँ हाँ बिल्कुल मुझे बना दो तौफीक, तुम्हारा मार्ट है कहाँ पे? हमास इसराइल वार भी कल हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्त, और मतलब डिस्कस तो आज भी किए हैं, कल हम लोग उसको मैप के थ्रू डिस्कशन कर लेंगे। मैंने बताया ना कि आज क्लास ज़्यादा लंबी हो रही थी, इसलिए मैंने आज उसको उतना ही रखा है। हाँ तो सुनो, एक और बात को ध्यान दीजिएगा, चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन होते हैं? वी आर चौधरी, ठीक है, chief of air staff V R Chaudhari.
ओके, और इसके अलावा चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन होते हैं वो आप लोगों को पता होंगे, अनिल चौहान जी। और vice chief of air staff कौन होते हैं? अमरप्रीत सिंह, ठीक है, वाइस चीफ, ठीक है दोस्तों। चलो, what is the theme of Indian air force? Air power beyond boundaries. Sports news में केवल और केवल एशियन गेम्स की न्यूज है, फटाफट इसे कवर कर लेते हैं, फिर आज का सेशन होगा खत्म। Asian game 2023 Indian men's cricket team ने गोल्ड जीता है, ठीक है, ये अभी हम लोग एक एक करके देखते चलते हैं। तो इंडियन क्रिकेट टीम ने जो है गोल्ड जीता है, ओके, और इन्होंने किसके अगेंस्ट ये गोल्ड जीता था? अफगानिस्तान को हराकर जीता था। ये एशियन गेम की एक बात हो गई, ठीक है। Both Indian men's and women's team win gold in kabaddi event. तो जो कबड्डी इवेंट हुआ था उसमें मेन और वुमेन दोनों ही जो टीम है उन्होंने कबड्डी इवेंट में जीता था, ठीक है। अब जरा यहाँ पर देख लो एशियन गेम्स की टैली। एशियन गेम्स की टैली इधर आपको कुछ दिख रही है, ये रैंकिंग है एशियन गेम्स की, ठीक है। टॉप सिक्स जो कंट्रीज हैं इस बार की परफॉर्मेंस वाइज वो आप देख सकते हो। फर्स्ट पर आपको कौन दिख रहा है? People's Republic of China. Gold इन्होंने 201 स्कोर किए हैं, हाँ तो इन्होंने गोल्ड 201 स्कोर किए हैं, सिल्वर 111, ब्रॉन्ज 71, टोटल 383 हो गए। जापान सेकेंड रैंक पर है, 52 गोल्ड है, 67 सिल्वर है, 69 ब्रॉन्ज है, 188 टोटल है। रिपब्लिक ऑफ कोरिया 42 गोल्ड जीता है, 59 सिल्वर, ब्रॉन्ज 89, टोटल 190। इंडिया को देखो, इंडिया किस पोजीशन पर है? इंडिया चौथी पोजीशन पर है। किसकी हम बात कर रहे हैं? एशियन गेम्स की हम बात कर रहे हैं दोस्तों। एशियन गेम्स कहाँ हो रहा था? 19वां चरण चल रहा था एशियन गेम्स का हांगझाऊ चाइना के अंदर, और इसमें पहले पे है चाइना, फिर है जापान, फिर है कोरिया, चौथे नंबर पर इंडिया ही है। इंडिया का जो गोल्ड मेडल था ये 28 था, ठीक है। इसके अलावा सिल्वर 38, फिर ब्रॉन्ज 41, 107 हमारी टोटल मेडल टैली। उसके बाद उज्बेकिस्तान और चाइनीज। भारत की आज तक की सबसे अच्छी प्रदर्शन में से एक रही है, कहाँ पर की, जो अभी परफॉर्म किया इन्होंने एशियन गेम्स में। एशियन गेम्स में अभी तक मतलब इतनी अच्छी परफॉर्मेंस और कभी नहीं रही थी जो इस बार की रही है। तो ये एक बड़ी सराहनीय चीज़ है, बहुत लोगों ने कॉन्ग्रेचुलेट भी किया है। बहुत सारे लोग थे जो एकदम से रिकॉर्ड क्रिएट करके आए हैं, जिसमें कि सात्विक साईराज, रनकी रेड्डी और चिराग शेट्टी जी हैं, जिन्होंने बैडमिंटन में भी गोल्ड जीत लिया है, ठीक है। तो ये बहुत सारी हिस्ट्री भी क्रिएट हुई है, जो एक अच्छा पॉइंट था कि इसमें हम लोगों ने बहुत, मतलब हमारे देश ने बहुत कुछ नया करके दिखाया है, ठीक है। खैर तो ये नाइनटीन्थ एडिशन था एशियन गेम का, कहाँ पर हुआ है? हांगझाऊ चाइना के अंदर में हुआ है ये। और इसमें इंडिया की आप लोग देख सकते हो मेडल टैली मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। चाइना टॉप पर था, बहुत सारी गोल्ड मेडल भी चाइना ने जीते हैं। ओके चलो, How many gold medals has India won in the Asian Games? दोस्तों कितने जीते हैं? इंडिया ने जीते हैं 28 गोल्ड मेडल्स, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 28। ओके, चलो होमवर्क के एमसीक्यूज देख लो। जो एशियन गेम्स के पहली वाली न्यूज थी वो सब एशियन गेम की ही गोल्ड की न्यूज थी, उसको आप लोग एक बार देख लेना, कुछ था नहीं उसमें, इसलिए मैंने उसके एक्सप्लेनेशन में घुसकर आपको कुछ नहीं बताया है। देखो सबसे पहला सवाल देखिएगा कि इंडिया को री इलेक्ट किया गया president of AIBD general conference कौन से टर्म के लिए? सिक्स, फिफ्थ, फोर्थ, थर्ड या सेकेंड? कौन सा एडिशन हुआ है इंडियन एयरफोर्स का जो सेलिब्रेट किया जा रहा है 2023 में? अब ये आप लोग ऐसे सोचो 1932 में इनका निर्माण हुआ था तो कौन सा एडिशन होगा वो आप लोग सोचकर बताना, ठीक है। What is the past 5 years loan outgo of the, अच्छा नहीं लोन आउटगो को लोन लिखा हुआ है। देखो कौन सा एडिशन हुआ था all India police science congress का जो रिसेंटली देहरादून के अंदर हुआ है? 29, 39, 49, 59 या 69। कितने मेडल्स इंडिया ने टोटल जीते हैं एशियन गेम में? 87, 97, 107, 117 या 127, ठीक है। तो आज के सेशन में हम लोगों ने काफी कुछ ऑलरेडी कवर कर लिया है, ठीक है। नेशनल इंटरनेशनल सारी की सारी इंपॉर्टेंट न्यूज हम लोगों ने कवर कर ली है। अब बात आती है आप लोगों को मैंने पीडीएफ देने की बात करी थी, ठीक है। तो आज की आप लोगों को जो पीडीएफ मिलने वाली है ये इस सेशन के बाद मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक लगवा दूंगी, ठीक है। ये जो लिंक लगेगा इसको आप लोग मान लो थोड़ी देर में लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैं सोची थी मैं यहाँ पर आप लोगों को लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, इसके अंदर ही लिंक होगा, पर वो सुबह सुबह थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था, वैसे लग नहीं पा रहा था, और मैं सोची थी कि आज मैं आप लोगों को पीडीएफ दूंगी ही दूंगी, इसलिए मैंने वो लिंक जो है मतलब उसका फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज है, वो आप लोगों को मिल जाएगा सेशन के बाद। मे बी 9 बजे से आप लोगों को डिस्क्रिप्शन लिंक पे मिल जाए, ठीक है। आप लोग टीजी पे मुझसे पूछ सकते हो या डायरेक्ट मुझे कॉल भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। और इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा थर्सडे को फिर से आप लोगों को एक और पीडीएफ मिलने वाला है। थर्सडे वाला पीडीएफ आप लोगों को सेशन में ही लिंक में मिलेगा, ठीक है। थर्सडे का जो पीडीएफ मिलेगा वो आप लोगों को सेशन के साथ लिंक के अंदर मिलेगा, ओके। कौन कौन से पीडीएफ है आज के, कौन सा आपको मिलेगा थर्सडे को, ये दोनों चीजें आपके लिए सरप्राइज हैं, ठीक है। लेकिन 9 बजे तक का वेट करना है आप लोगों को, 9 बजे तक आप लोगों को लिंक में मिल जाएगा, ठीक है। लिंक रहेगा आज तक, ठीक है, आज तक वो लिंक रहेगा, फिर उसको डिलीट कर दिया जाएगा। अगली बार से जो लिंक मिलेगा वो आपको सेशन में मिलेगा, उसके बाद नहीं मिलेगा, ठीक है। चलो तो दोस्तों अब आज के लिए हम लोग इतना सेशन रखते हैं। आई होप आप लोगों को सेशन पसंद आया हो। कोई परेशानी हो तो आप लोग मुझे बता सकते हो, ठीक है। एंड मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सेशन में हर चीज़ क्लियर आई होगी, समझ में आई होगी और कुछ ऐसा रह नहीं गया होगा जो आप लोग ना कर पाओ, है ना। Thank you so much. और जिसको नींद आती है उनको क्या करना है, उन सभी लोगों को चाय पी कर आना है। देखो मैं तो चाय भी नहीं पी हूँ, मुझे फिर भी नींद नहीं आ रही और मैं रात भर सोई भी नहीं हूँ। सीखो यार तुम लोग कुछ मुझसे, मैं बहुत सुधर गई हूँ, तुम लोग भी सुधर जाओगे। चलो दोस्तों हम फिर मिलते हैं, till then have a great day ahead, thank you for joining. जय हिंद, जय Bharat, God bless you people, love you, bye bye and take care. Garnier, bye people, love you.